तो गाइस यार आज तो बहुत ही ज़्यादा बड़ी दिक्कत हो चुकी है। ये जो लॉयन है, वो अपनी बेटी की शादी कराना चाहते हैं। और ये ऐसे किसी से शादी नहीं करवाएँगे। इनको चाहिए खतरनाक मस्कुलर और पावरफुल आदमी। और यहाँ पर तीन तीन जने जो कि इस लड़की से शादी करना चाहते हैं। सबसे पहले है ये चीता, सेकंड है franklin और थर्ड है ये सिम्बा, छोटा लॉयन। अब ये लड़की इन तीनों में से किससे शादी करेगी?
पापा पापा, मुझे तो समझ नहीं आ रहा, मुझे किससे शादी करनी चाहिए?
मेरी बच्ची, तुम टेंशन मत लो, मैं पता करता हूँ, ये चीता से तुम नहीं कर सकती, ये बहुत ही कमज़ोर है, और ये तो एक इंसान का बच्चा है, फिर भी कमज़ोर है, और ये लॉयन तो बहुत ही छोटा और कमज़ोर है, ये तीनों बहुत कमज़ोर है, मुझे चाहिए ऐसा आदमी जो कि बहुत ही पावरफुल हो और मेरी बेटी की रक्षा कर सके।
पर पापा, हम इन तीनों को मौका देना चाहिए अपने आप को प्रूव करने का। क्या पता ये चीता, franklin और ये लॉयन खतरनाक बन जाए।
बच्ची, तुम सही कह रही हो, मैं इन तीनों को मौका ज़रूर दूँगा। मेरी बात सुनो, तुम तीनों को मैं एक एक मौका देने वाला हूँ खतरनाक और पावरफुल बनने का। मुझे नहीं पता तुम कैसे बनोगे, पर मुझे तुम खतरनाक बनकर दिखाओगे, तभी तुम मेरी बेटी से शादी कर सकते हो। तो गाइस लॉयन अंकल ने तो यहाँ पर बोल दिया है कि जो भी खतरनाक बनेगा वो अपनी बेटी की शादी उसी से कराएँगे। तो अब चीता, franklin और लॉयन तीनों ट्राई करने वाले अपग्रेड होने का। तो हम यहाँ पर इन तीनों की स्टोरी देखने वाले कैसे ये वीकेस्ट टू strongest बनने वाले हैं। और फिर ये लड़की इन तीनों में से किसी को चूज़ करेगी। तो सबसे पहले हम देखने वाले हैं चीता की स्टोरी, कैसे वो वीकेस्ट टू strongest बनने वाला है। उसके बाद हम देखेंगे franklin की स्टोरी, वीकेस्ट टू strongest, और उसके बाद ये छोटे से लॉयन की वीकेस्ट टू strongest. ये होने वाला एक MEGA EPISODE, और इस वीडियो की आखिरी में आज मेरी बेटी तुम तीनों में से किसी से शादी करने वाली है। अब जाओ और जल्दी जल्दी अपग्रेड हो जाओ। मैंने सोच लिया है मैं कैसे भी करके उस चीता गर्ल से शादी कर कर रहूँगा, पर मुझे जल्दी जल्दी अपग्रेड होना पड़ेगा। उसके लिए मुझे अपनी स्ट्रेंथ बढ़ानी पड़ेगी। तो गाइस सर मुझे यहाँ पर पता चल चुका है, अगर मैं यहाँ पर पुल अप्स मारूँगा तो मेरी स्ट्रेंथ बढ़ती जाएगी। आप देख सकते हो मेरी स्ट्रेंथ यहाँ पर बढ़ती जा रही है। चलो चलो, हमें अपनी स्ट्रेंथ को बढ़ाना पड़ेगा।
बच्चे, अगर तुम्हें अपनी स्ट्रेंथ को और बढ़ाना है तो तुम्हें अपने पैरों के नीचे ये वेट्स बाँध लेने हैं, उससे तुम्हारी स्ट्रेंथ डबल हो जाएगी।
मुझे अपनी स्ट्रेंथ को बढ़ाना है, मैं उसके लिए कुछ भी कर सकता हूँ। चलो चलो, और काइजर हमारी स्ट्रेंथ यहाँ पर हंड्रेड पहुँचने वाली है बस, और हंड्रेड पर हम होने वाले हैं अपग्रेड एक खतरनाक से चीता में, और ये पहुँच गई हंड्रेड। और गाइजर हम यहाँ देख सकते हो स्ट्रेंथ बढ़ते ही मैं यहाँ पर अपग्रेड हो चुका हूँ एक खतरनाक से चीता में। पहले मैं कितना ज़्यादा कमज़ोर था। चीता गर्ल, चीता गर्ल, ये देखो मैं कितना ज़्यादा मस्कुलर और पावरफुल हो चुका हूँ। अब जल्दी से मेरे साथ डेट कर लो।
अरे मेरे पापा ने बोल तो दिया, तुम तीनों में से जो भी सबसे खतरनाक बनेगा मैं सिर्फ़ उसी से शादी करूँगी। तो मुझे लगता है तुम्हें और भी खतरनाक चीता बन जाना चाहिए।
अरे काइजर, मुझे लगता है मुझे एक घंटे बाद वाले चैलेंज में पार्टिसिपेट करना ही पड़ेगा, क्योंकि काइजर उसमें जो भी जीतेगा वो चीता गर्ल के साथ डेट पर जाएगा और उस चैलेंज में तो मैं ही जीतने वाला हूँ। पर उसके लिए मुझे एक काम करना पड़ेगा। Uncle please, lion uncle please, मुझे वो और स्पेशल चिकन का स्पेशल लेग पीस दो। Uncle please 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 please.
अरे बेटा रो मत, ठीक है ठीक है, मैं तुझे ट्रेन करूँगा और वो स्पेशल लेग पीस भी दिलवाऊँगा ताकि तो उस लॉयन को अच्छी तरह मजा चखा सके। मुझे भी उस लॉयन से बदला लेना है, उसने मेरी बेटी को छेड़ा था, मैं उसे नहीं छोड़ूँगा।
ये तो बहुत ही बढ़िया है, चलो फटाफट से ट्रेनिंग करते हैं और अपग्रेड होते हैं एक खतरनाक से चीता में। म्याऊं।
बच्चे, अगर तुम्हें चाहिए अगला स्पेशल मुर्गी का स्पेशल लेग पीस तो तुम्हें इस बॉक्सिंग पंच पर फुल स्पीड पे एक मुक्का मारना है कि ये बॉक्सिंग पंच ब्लास्ट हो जाए।
क्या इतने तेज? ठीक है, मैं तो बिल्कुल तैयार हूँ। ये ले, लगी लगी लगी, बचाओ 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 बचाओ।
अरे बच्चे क्या हो गया?
अरे इस बॉक्सिंग पंच ने तो मेरा ही हाथ तोड़ दिया। आ, दर्द हो रहा है, दर्द हो रहा है।
अरे बच्चे इतने कमजोर तुम कैसे हो सकते हो?
अरे मैं क्या करूं?
रुक जाओ, मेरी बात सुनो, अपने अंदर गुस्सा जनरेट करो और तभी तुम मार पाओगे।
गुस्सा कैसे जनरेट होगा? रुक जाओ, मुझे पता है काइजर, आप सभी को comment करना पड़ेगा गुस्सा। गुस्सा इनटू हंड्रेड comment करो या फिर एंगर इनटू हंड्रेड comment आपको करना पड़ेगा, तभी मेरा गुस्सा यहाँ पर बढ़ने वाला है, वरना मुझे गुस्सा तो यहाँ पर आता ही नहीं है। तो जल्दी जल्दी comment करो गुस्सा इंटू हंड्रेड, एंगर इंटू हंड्रेड, तभी तो मैं मार पाऊंगा एक खतरनाक सा बंद। तो काइजर अभी मुझे गुस्सा आता जा रहा है, जल्दी जल्दी comment करते जाओ ताकि मेरा गुस्सा और भी ज्यादा बढ़ता रहे और मैं इस पे बहुत ही खतरनाक पंच मारूंगा। तो काइजर जल्दी जल्दी यहाँ पर comment कर दो, मेरा गुस्सा बहुत ही ज्यादा खतरनाक हो चुका है, मैं इसे नहीं छोड़ने वाला। आ, ये ले, और ये क्या, मैं ही उड़ गया। अरे मैंने क्या ही खतरनाक पंच मारा, यहाँ पर तो आग लग चुकी है।
अरे बच्चे ये पंच तो बहुत खतरनाक था, तुम्हारे अंदर बहुत ही गुस्सा भरा हुआ है। ये स्पेशल चिकन का स्पेशल लेग पीस तुम्हारा हुआ, खा लो इसको।
तो गाइस अभी आप देख सकते हो इतना खतरनाक पंच मारने की वजह से मुझे ये स्पेशल चिकन का स्पेशल लेग पीस मिल चुका है। फटाफट से इसको खा लेते हैं। नम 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 नम। और ये क्या गाइस आप देख सकते हो मेरे हाथ कितना ज्यादा मस्कुलर हो चुका हो, डोले शोले मेरे यहाँ पर बहुत ही ज्यादा बढ़ चुके हैं। तो गाइस आपको याद होगा जब मैंने शुरुआत करी थी तो मैं इस डंडी से भी, मतलब इस डंडी से भी पतला चीता था, पर अब मैं कितना ज्यादा मस्कुलर चीता बन चुका हूँ।
बच्चे ये तो सिर्फ शुरुआत है, अगर तुम जल्दी जल्दी अपग्रेड होते जाओगे तो मेरे ख्याल से वो चीता गर्ल तो तुमसे शादी कर लेगी।
क्या शादी, ये तो बहुत खतरनाक है। तो काइजर मुझे जल्दी जल्दी अपग्रेड होना पड़ेगा ताकि मैं उस लॉयन को हरा के चीता गर्ल से शादी कर सकूं। और अगर आप चाहते हो मैं जल्दी जल्दी अपग्रेड हूं तो फटाफट से वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो, तभी तो मैं जल्दी जल्दी अपग्रेड होऊंगा। चलो लॉयन अंकल अगला चैलेंज बताओ ताकि मैं अपग्रेड हो सकूं। अरे लॉयन अंकल जल्दी जल्दी, मुझे और भी वो स्पेशल चिकन का स्पेशल लेग पीस चाहिए, कहां पर है?
बच्चे मैं तुझे वही बताना चाहता हूँ कि वो मेरे पास खत्म हो चुके हैं।
क्या खत्म हो गए इतनी जल्दी? अरे अभी तो मैं दुनिया का सबसे खतरनाक चीता बना भी नहीं हूँ।
बच्चे पर टेंशन मत ले, हम वो चिकन ब्लैक पीस साथ में ढूंढेंगे।
क्या? कैसे?
बच्चे ये जो पूरा का पूरा फार्म का एरिया है, इधर वो चिकन मिलते हैं, वो स्पेशल चिकन। हमें वैसे दस चिकन ढूंढने पड़ेंगे अगर हमें वो स्पेशल लेग पीस बनाना है तो। तो हमें इसे ढूंढ ढूंढ कर मारना पड़ेगा। वो देखो पहला चिकन तो रोड क्रॉस कर रहा है, मारो उसको।
रुक जाओ, तेरी तो ऐसी की तैसी चिकन, ये ले, एक को तो मैंने यहाँ पर मार दिया।
बहुत बढ़िया बच्चे, एक को तुमने ढूंढ कर मार दिया, अब नौ और चिकन ढूंढने पड़ेंगे। पर याद रखना पहला चिकन मारने के बाद वो दस मिनट में सड़ जाएगा। इसका मतलब तुम्हारे पास सिर्फ दस मिनट है सारे के सारे चिकन को ढूंढकर मारने के लिए।
क्या? ये तो बहुत ही कम टाइम है और उसको तो मैंने मार दिया है, मतलब सिर्फ मेरे पास नौ मिनट बचे हैं।
अरे बच्चे तो फिर जाओ।
अरे ठीक है ठीक है मैं जाता हूँ। अरे काइजर मुझे जल्दी जल्दी उन चिकन को ढूंढना पड़ेगा, नाली में तो नहीं है ना? मेरे पास सिर्फ नौ मिनट बचे हैं, क्योंकि काइजर नौ मिनट बाद सारे चिकन सड़ने लग जाएंगे, तो हमें जल्दी जल्दी उनको ढूंढ ढूंढ कर मारना पड़ेगा। हम उनको ढूंढने के बाद उनका लेग पीस बनाएंगे। और ये क्या, एक और चिकन मिल गया, ये ले, दो चिकन मैंने यहाँ पर ढूंढ लिए, पर अभी भी आठ चिकन और ढूंढना बाकी है। कहाँ पर है चिकन, कहाँ पर है, कहाँ पर छुपे हुए? आ जाओ, सबको मार दूंगा। अरे काइजर मुझे लगता है आप सबको comment करना पड़ेगा चिकन, तभी वो मेरे सामने आएंगे, वरना मैं उनको ढूंढ ही नहीं पाऊंगा। कहां पर है चिकन? चिकन चिकन चिकन, कहाँ है चिकन? जल्दी जल्दी comment करो चिकन चिकन चिकन, तभी तो मिलेंगे हमें चिकन। और ये क्या, एक और चिकन में यहाँ पर मिल चुका है, ये ले। तो काइजर तीन चिकन को हमने मार दिया, अभी सात चिकन को और ढूंढना बाकी है। और मुझे लगता है उस घर के अंदर मैं जाऊंगा तो मुझे चिकन मिल सकते हैं, तो फटाफट से उस घर के अंदर चलते हैं। तो काइजर अभी हमें जल्दी जल्दी चिकन ढूंढने, एक और मिल गया। ये क्या, ये शेर के बच्चे तो इस चिकन को खा गए। अरे तुमने ये क्या कर दिया, मेरे चिकन को खा गए, वरना ये भी मुझे मिल जाता। पर एक सेकंड, इस चिकन को इन्होंने अभी अभी खाया है, मतलब ये मेरे काम आ सकता है। फटाफट से इन शेरों को यहाँ से मार देता हूँ। ये लो ये लो। तो अभी मुझे यहाँ पर एक और चिकन मिल चुका है, मुझे जल्दी जल्दी करना पड़ेगा वरना ये सब के सब सड़ने वाले हैं। तो मेरे पास अभी टोटल चार चिकन हो चुके हैं, अब मुझे छह और ढूंढने हैं। कहाँ पर है चिकन, कहाँ पर है? मुझे जल्दी जल्दी ढूंढना पड़ेगा। और गाइस ये क्या, मुझे एक और चिकन यहाँ पर दिख चुका है, पर ये तो मेरे से तेज भाग जा रहा है। रुक जा रुक जा, इसको मैं नहीं छोड़ूंगा।
रुक जा। अरे यार ये कहाँ से आ गया? जल्दी जल्दी उस चिकन को पकड़ते। रुक जा, ये ले, ये ये ले, और ये गिर गया। तो गाइस अभी आप देख सकते हो मैंने यहाँ पर एक और चिकन पकड़ लिया, मतलब पांच चिकन पकड़ लिए, पांच और ढूंढना बाकी है। रुक जाओ, अभी मैं इसके ऊपर चढ़ने वाला हूँ ताकि यहाँ से मैं चिकन ढूंढ सकूं। कहाँ पर है चिकन, कहाँ पर है चिकन? यहाँ पर तो कुछ नहीं दिख रहा। मेरे पास टाइम बहुत ही ज्यादा कम है, मुझे जल्दी से ढूंढना पड़ेगा। मुझे लगता है गाइस मुझे जरूरत है गुड लक की इनको ढूंढने के लिए। तो फटाफट से वीडियो को लाइक करो और चैनल को सब्सक्राइब करो, क्योंकि लाइक और सब्सक्राइब करने से गुड लक मिलता है बहुत ही ज्यादा। तो जल्दी जल्दी कर दो ताकि हमें बहुत सारा गुड लक मिल जाए। और मैं जल्दी जल्दी चिकन को ढूंढता हूँ। चिकन कहाँ है? चिकन कहाँ है? चिकन एक सेकंड, आवाज आ रही है, आवाज आ रही है, कहीं ना कहीं से तो आवाज आ रही है। मेरे आसपास ही कहीं पर चिकन है, मैं इन्हें नहीं छोड़ूंगा। कहाँ तुम? मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगा। कहाँ हो? अरे ये आवाज आ कहाँ से रही है? एक सेकंड, ये पूछ किसके? अबे चिकन ये ले, तेरी ऐसी की तैसी। ये दोनों मेरे पीछे छुपे हुए थे और मुझे पता भी नहीं चला, पर ये दोनों को अभी मैंने यहाँ पर मार दिया है। तो दो चिकन एक साथ मिलने के बाद हमें सिर्फ तीन चिकन और ढूंढना बाकी है। यहाँ पर दो एक साथ मिल गए, मतलब और भी बहुत सारे मिल सकते हैं। तो जल्दी से और भी चिकन ढूंढ लेते हैं।
ए मुर्गी, आज मैं तुझे मस्त तवे में फ्राई करके खाऊंगा। अरे यार तवे में तो टाइम लगेगा, मैं तुझे कच्चा खा जाऊंगा।
ए मेरी मुर्गी को छोड़, ये ले निकल यहाँ से, मैं तुझे नहीं छोड़ूंगा। अरे क्या कर रहा है? तेरी ऐसी की तैसी, मेरी मुर्गी खाएगा। ये मुर्गी सिर्फ मैं ही खाऊंगा। ये ले, एक और चिकन मिल गई, सिर्फ दो चिकन और ढूंढना बाकी है। तो गाइस जब से आप सभी ने लाइक और सब्सक्राइब किया थोड़ा थोड़ा, तो यहाँ पर हमारा गुड लक बहुत ही ज्यादा बढ़ चुका है। मुझे लगता है आप सभी को एक और बार लाइक और सब्सक्राइब कर देना चाहिए, जिस जिसने नहीं किया है। जिसने कर दिया है उसको कोई दिक्कत नहीं है, पर जिसने लाइक और सब्सक्राइब अभी तक नहीं किया है तो वो भी जल्दी जल्दी कर दो। और गाइस यहाँ से मुझे थोड़ी चिकन्स की आवाज आ रही है। एक सेकंड, वो छत पर कौन है? चिकन्स, मैं आ रहा हूँ, मुझे उसको पकड़ना पड़ेगा। कैसे जाऊं, कैसे जाऊं, ऊपर चढ़ना पड़ेगा कहीं ना कहीं से। तो रुक जाओ, यहाँ से चढ़ते हैं, फटाफट से चढ़ जाता हूँ यहाँ से ऊपर। इन चिकन्स को मैं नहीं छोड़ने वाला, रुक जाओ, आ रहा हूँ मैं। अरे ये क्या, ये चिकन तो भागने लग गई। रुक जा रुक जा रुक जा, अबे नीचे क्यों कूद गई? अरे काइजर ये क्या, ये यहाँ पर चिकन्स तो भागने लग गई है। रुक जाओ, मैं तुम्हें नहीं छोड़ने वाला। अब बताता हूँ चीता किसको कहते हैं। चीता ही कह दे, सीधा इसके मुंह पे जंप करके इसको मारूंगा। रुक जा चिकन की बच्ची, यहाँ पर तो दो दो चिकन मिल गए। तुम क्या यहाँ पर भरत मिलाप कर रहे हो? छुपन छुपाई खेलोगे, भागम भाग खेलोगे? ये लो, इन दोनों को भी यहाँ पर मैंने मार दिया है। तो मैंने यहाँ पर टोटल दस चिकन पकड़ लिए, वो भी दस मिनट के अंदर।
बहुत बढ़िया बच्चे, तुमने सारे चिकन सही टाइम पर पकड़ लिए।
अरे थैंक यू लॉयन अंकल. अब फटाफट से मुझे वो स्पेशल चिकन लेग पीस चाहिए।
ओके बच्चे, उसके लिए हम इन सबको कन्वर्ट करना पड़ेगा स्पेशल लेग पीस में। तो चलो मेरे साथ मंत्र बोलो। चीन टबाक डम डम।
क्या?
चीन टबाक डम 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 डम।
चीन टपाक डम डम, चीन टपाक डम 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 डम। और गाइस यहाँ पर कुछ तो मैजिक शुरू हो चुका है।
बच्चे मंत्र बोलते जाओ।
ओके ओके, चीन टपाक डम डम, चीन टपाक डम डम, चीन टपाक डम डम, चीन टपाक डम डम। और गाइस फाइनली हमारा स्पेशल चिकन का स्पेशल चिकन लेग पीस यहाँ पर आ चुका है, जो कि बहुत ही खतरनाक है। अब इसको खाने के बाद देखते हैं हमारे साथ क्या होने वाला है। क्या मैं दुनिया का सबसे खतरनाक चीता बनूंगा? वो तो अभी पता चलने ही वाला है। आम, नम, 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 नम। और गाइस यार ये चीता तो सही में बहुत ही ज्यादा खतरनाक है। मैं कितना ज्यादा तेज भाग पा रहा हूं और मेरे हाथ आप देख सकते हो कितने ज्यादा बड़े हो चुके हैं। मेरे एब्स, मेरी चेस्ट, मेरे पैर, सबका सब खतरनाक होता जा रहा है। पर गाइस अभी भी हम दुनिया के सबसे खतरनाक चीता तो नहीं बने, पर एक बहुत ही पावरफुल चीता बन चुके हैं। पर हम जब तक नहीं रुकेंगे, जब तक हम दुनिया के सबसे खतरनाक चीता नहीं बन जाते। तो अंकल मुझे चाहिए और भी स्पेशल चिकन लेग पीस, क्या करना पड़ेगा?
जी मेरे पास अभी अभी फोन आया है एक खतरनाक से चैलेंज का, उसमें हमें स्पेशल चिकन लेग पीस मिलेगा। क्या तुम्हें चाहिए?
हाँ चाहिए चाहिए। चलो फटाफट से चलते हैं उस खतरनाक से चैलेंज में जिसमें हमें मिलेगा special chicken leg piece. Let's go.
बच्चे तुम्हारा स्वागत है एक और खतरनाक से चैलेंज में। इस चैलेंज में अगर तुम जीतना चाहते हो तो ये थोड़ा मुश्किल होने वाला है। सबसे पहले तुम्हें यहाँ पर कोई सी भी गाड़ी सेलेक्ट करनी है और जाना है इस खतरनाक से रैंप पर, और तुम्हें इन तीनों के तीनों टारगेट को हिट करना पड़ेगा। तुम्हारे पास है टोटल पांच मौके और पांच में से तीन हिट होने चाहिए, और यहाँ पर गाड़ियां भी सिर्फ पांच ही है, तो तुम्हें हर एक गाड़ी के साथ एक मौका मिलेगा। और अगर तुमने ये कर दिया तो ये स्पेशल चिकन का स्पेशल चिकन लेग पीस तुम्हारा हो जाएगा। तो क्या तुम तैयार हो?
मैं तैयार हूँ। ये बहुत ही ज्यादा मुश्किल है पर हमें करना तो पड़ेगा ही। मुझे इन तीनों के तीनों टारगेट पे हिट करना पड़ेगा कैसे भी करके। सबसे पहले इस वाली कार में चलते हैं। और गाइस ये चैलेंज सही में बहुत ही ज्यादा मुश्किल है, इसलिए आप सभी को लाइक और सब्सक्राइब तो करना ही पड़ेगा। फटाफट से चलते हैं, तीनों के तीनों टारगेट हमारे सामने और फुल स्पीड में इस गाड़ी को भगाते भगाते चलेंगे। और ये क्या हो गया, मैंने तो बहुत ही गंदा यहाँ पर मिस कर दिया है।
बच्चे सिर्फ चार मौके और बचे और टारगेट है तीन।
अरे काइजर ये क्या हो गया, सिर्फ चार मौके और तीन टारगेट। मुझे कैसे भी करके इस बाइक से तो हिट करना ही पड़ेगा। चलो फटाफट से लाइक और सब्सक्राइब कर दो और comment में लिख दो गुड लक ताकि हम इसको हिट कर दे। चलो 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 लेट्स गो, अब तो हम हिट करके रहेंगे। या, ये ले। और काइजर आप देख सकते हो एक टारगेट को मैंने यहाँ पर हिट कर दिया और अभी फिलहाल मैं भी हिट हो चुका हूं और वो टारगेट सीधा हवा में उड़ते उड़ते जा चुका है। तो ये बाइक ने तो हमारा साथ दे दिया और एक टारगेट हमने यहाँ पर ढंग से उड़ा दिया है।
बच्चे
तीन मौके, दो टारगेट बाकी। अंकल आप टेंशन मत लो, सभी के सभी ने लाइक और सब्सक्राइब कर दिया, इसलिए वो उड़ गया। तो गाइस अगर आपने अभी तक comment में गुड लक चीता नहीं लिखा है तो जल्दी जल्दी लिख दो, क्योंकि गाइस हमें उस चीता गर्ल से कैसे भी करके शादी करनी है, तो टारगेट तो हिट करना ही पड़ेगा। लेट्स गो। और ये नहीं हो पाया, मैं बहुत ही ज्यादा ऊपर चला गया। ये क्या हो गया? एक सेकंड, ये नीचे जाकर हिट कर दिया पुराने वाले टारगेट को, पर इसका कोई मतलब नहीं है। इसका मतलब अब मेरे पास सिर्फ दो चांस है और दो टारगेट है, मतलब अब जो सक्सेस रेट है वो 100 आउट ऑफ 100 होनी चाहिए। तो गाइस ये आखिरी मौका है, अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दो, क्योंकि इसके बाद हमें कोई मौका नहीं मिलने वाला। तो फटाफट से चलते हैं गुड लक चीता के साथ, हिट करेंगे वो खतरनाक सा टारगेट इस और ये हिट हो गया। तो गाइस हमने यहाँ पर एक और टारगेट गिरा दिया है, इस अब सिर्फ एक ही टारगेट बचा है। चलो फटाफट से उसको भी खत्म करते हैं। तो गाइस हमारे पास सिर्फ एक चांस बचा है और एक टारगेट भी, अब हमें उसको कैसे भी करके हिट करना पड़ेगा। गुड लक बच्चे, थैंक यू अंकल. तो गाइस फटाफट से इस गाड़ी को भगाकर चलते हैं। सामने वो टारगेट है, मैं इस टारगेट को नहीं छोड़ने वाला, क्योंकि अभी मैं और अपनी गाड़ी को फुल स्पीड में लेंगे और इसको मारने वाले हैं। ये ले, इस टारगेट को भी हमने यहाँ पर उड़ा दिया है। तीनों के तीनों टारगेट हमने यहाँ पर उड़ा दिए। इसका मतलब ये चैलेंज मैंने कंप्लीट कर लिया है। अंकल मैंने तो बोला ही था सारे के सारे चैलेंज कंप्लीट करूंगा और सारे चिकन लेग पीस खाऊंगा। बहुत बढ़िया बच्चे, इसको भी खा लो। चलो गाइस फटाफट से इस चिकन लेग पीस को भी खा लेते हैं। नम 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 नम। और गाइस आप देख सकते हो मैं कितना ज्यादा खतरनाक हो चुका हूं। मेरे पैर कितने मोटे मोटे हो चुके हैं, मेरे हाथ कितने मोटे हो चुके हैं। Thank you uncle. बच्चे तुम अभी भी दुनिया के सबसे खतरनाक चीता नहीं बन पाए, सॉरी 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 क्यों बच्चे? क्योंकि मेरे पास वो लेग पीस खत्म हो चुके हैं और साथ ही में वो चिकन भी जिससे हम लेग पीस बना सकते हैं। तो अगर तुम्हें दुनिया का सबसे खतरनाक चीता बनना है तो तुम्हें खुद ही करना पड़ेगा। क्या? अरे अंकल ऐसा मत बोलो। सॉरी बच्चे। अरे काइजर ये क्या हो गया, हम दुनिया का सबसे खतरनाक चीता नहीं बन पाए। अगर मैं दुनिया का सबसे खतरनाक चीता नहीं बनूंगा तो वो चीता गर्ल मेरे से शादी कैसे करेगी और मैं उस लॉयन के बच्चे को कैसे हराऊंगा? मुझे कुछ ना कुछ सोचना पड़ेगा, कुछ ना कुछ आइडिया निकालना पड़ेगा। तो काइजर इतनी देर से मैं इतने सारे आइडिया सोच रहा हूँ, लोगों से पूछ रहा हूँ, पर मैंने ये तो सोचा ही नहीं, बगल में छोरा शहर में ढिंडोरा। क्योंकि काइजर मेरे पास है ड्राइंग मैजिक बोर्ड, जिसकी मदद से मैं एक ऐसा खतरनाक चीता बना सकता हूं जो कि दुनिया का सबसे पावरफुल चीता होने वाला है, और उसकी मदद से हम उस लॉयन को भी हरा देंगे और चीता गर्ल से भी शादी कर लेंगे। तो फटाफट से अपनी ड्राइंग यहाँ पर शुरू करते हैं और बनाते हैं एक खतरनाक सा चीता। तो गाइस अभी आप देख सकते हो हम लोग इस खतरनाक से ड्राइंग मैजिक बोर्ड पर आ चुके हैं और इस पर हमें बनाना एक खतरनाक सा चीता जो कि दुनिया का सबसे खतरनाक चीता हो। तो सबसे पहले फेस से शुरुआत करेंगे। चीता का फेस ज्यादा कुछ ऐसे खतरनाक होता नहीं है, नॉर्मल सा ही फेस होता है। तो फटाफट से सबसे पहले हम चीता का फेस यहाँ पर बनाने वाले हैं। यहाँ पर लेकर जाएंगे, बढ़िया सा चीता का फेस बनाएंगे, जैसे कि उसके यहाँ पर बनेंगे बढ़िया से कान, दो कान यहाँ पर हम लगा देंगे। इसकी बॉडी हमें खतरनाक करनी है और इसकी पावर्स। फेस से ज्यादा कुछ फर्क पड़ता नहीं, तो फिर फेस पर थोड़ा जूम कर लेते हैं और यहाँ पर फेस पर बनाते हैं इसकी आंख, यहाँ पर बनाएंगे इसकी नाक और इसका बढ़िया सा यहाँ पर मुंह भी बना देते हैं। तो यहाँ पर हमने मुंह इसका बना दिया है, जिसके अंदर होगी जीभ और यहाँ पर होंगे खतरनाक खतरनाक दांत। तो मुंह तो यहाँ पर बन चुका है। अब इसकी बाकी की बॉडी बनाते हैं जो कि सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पर लेकर जाएंगे उसकी बॉडी, यहाँ पर बनाएंगे बड़े बड़े डोले शोले वाला चीता। इतने डोले शोले वाला चीता आज तक आपने कभी नहीं देखा होगा। ये बन गए इसके डोले शोले, यहाँ पर भी सेम टू सेम। रुक जाओ, मुझे इसके डोले शोले और बड़े करने पड़ेंगे। तो इस तरफ यहाँ पर लेकर जाएंगे और इस साइड इसके बड़े बड़े डोले शोले यहाँ पर बना देते हैं। कितना ज्यादा खतरनाक ये लगने वाला है, आप अभी बस देखते रहो। यहाँ पर भी सेम टू सेम बड़े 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 डोले शोले इस साइड भी ऐसे कर देंगे, बहुत खतरनाक। और इसके लंबे लंबे हम हाथ बनाने वाले ताकि इसमें हम बड़े बड़े नाखून भी लगा पाए। बहुत ही ज्यादा खतरनाक ये होने वाला है। वन टू थ्री फोर, ये बन गए इसके हाथ। और अब हम इसकी बनाएंगे बाकी की बॉडी, वो भी बहुत ही खतरनाक होनी चाहिए। पहले हमने जितने भी चीता बने उसमें सिर्फ हाथ ही अच्छे थे, मतलब डोले शोले थे, पर इसमें बाकी की बॉडी भी खतरनाक होने वाली है। यहां पर हम इसको देंगे दो, चार, छह, आठ, दस, बारह, पंद्रह एप्स यहाँ पर मैंने इसको दे दिए। ये बहुत ही बढ़िया लगेगा। और अब इसके यहाँ पर पैर बना देंगे जो कि वो भी बहुत ही खतरनाक, जो कि बहुत ही खतरनाक होंगे। तो डोले शोले वाले पैर भी यहाँ पर रेडी हो चुके हैं। फटाफट से यहाँ पर बड़े बड़े खतरनाक खतरनाक पैर बना देते हैं। यहाँ पर बनेगी पैर की अंगुलियां और ये यहाँ पर डन। अब गाइस इस चीता के अंदर हमें कलर भी करना पड़ेगा, इसको चीता जैसा दिखाना भी पड़ेगा। तो उसके लिए हमें यहाँ पर इसकी बॉडी को थोड़ा डिवाइड करना पड़ेगा। कलरों में यहाँ पर लेके जाएंगे, इसको ऐसे कर देंगे, इसको हम डिवाइड करेंगे तभी ये चीता लगने वाला है, वरना ये चीता भी नहीं लगेगा। तो फटाफट से इसके पैरों को भी करेंगे डिवाइड। यहाँ पर एकदम ऐसा लग रहा है कच्चा बना दिया मैंने इसको। ये यहाँ पर डिवाइड हो चुका है और इसका मुंह को भी थोड़ा डिवाइड करना पड़ता है, तो थोड़ा मुंह को भी यहाँ पर डिवाइड कर दिया जाए। और गाइस इसके बाद हमें चाहिए थोड़े धब्बे, हमें इसके ऊपर धब्बे करने हैं। तो यहाँ पर हम लेंगे ब्लैक कलर के धब्बे, थोड़े से बड़े कर लेते हैं इनको, इनको साइज में। और इसकी बॉडी पे हमें काले काले धब्बे करने पड़ेंगे जो कि चीता के होते ही है। तो फटाफट से यहाँ पर कर देंगे चीता के धब्बे, यहाँ पर, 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 यहाँ पर पूरे के पूरे धब्बे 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 धब्बे, यहाँ पर भी धब्बे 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 धब्बे। तो गाइस जब तक मैं इस ड्राइंग को कंप्लीट करता हूं, आप फटाफट से वीडियो को लाइक करो और comment में बताओ कैसा लग रहा है आपको ये चीता। ओपी या फिर बहुत ज़्यादा ओपी, या फिर बहुत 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 ज़्यादा ओपी। धब्बे यहाँ पर कंप्लीट हो चुके हैं। अब हम जाएँगे कलर करने। सबसे पहले लेंगे गोल्डन कलर, यहाँ पर करेंगे, यहाँ पर करेंगे, यहाँ पर करेंगे और यहाँ पर भी कर देंगे और इस वाले कान में भी कर देंगे। तो गोल्डन कलर हो चुका है। स्किन कलर लेके बाकी की पूरी बॉडी के अंदर कर देते ताकि ये चीता हो जाए बहुत ही खतरनाक। और ये यहाँ पर हो गया डन। और गाइस इसकी मुँह के अंदर हम करने वाले लाल कलर इसकी दांत और इसकी टंग के अंदर, जो कि बहुत बढ़िया लगने वाला है। और गाइस मैंने सोचा इसको खतरनाक स्वॉर्ड्स देने का, क्योंकि गाइस ये चीता दुनिया का सबसे खतरनाक चीता है, तो इसके स्वॉर्ड्स तो होना बनता है। तो यहाँ पर एक खतरनाक सी स्वॉर्ड इसको देते हैं और इस साइड भी दे देंगे। तो आप देख सकते हो ये चीता हो चुका है बहुत ही ज़्यादा खतरनाक। ऐसा चीता आपने कभी नहीं देखा होगा। तो फटाफट से इसको रियल लाइफ में लाते हैं और देखते हैं ये चीता कैसा लगने वाला है। लेट्स गो। और गाइस अभी आप देख सकते हो हमारा चीता यहाँ पर बन चुका है खतरनाक, बहुत ही पावरफुल। ये देखो मेरे हाथ देखो, मेरी बॉडी देखो, कितनी ज़्यादा बड़े डोले शोले हमारे यहाँ पर आ चुके हैं। और ये बढ़िया सा तलवार भी हमने अपने हाथ में से निकाल दी एकदम वुल्वरीन के जैसी। और अब हम जाने वाले हैं सीधा उन लॉयन अंकल के पास और उनको चलकर बोलते हैं उनकी बेटे की शादी हमसे करा दे, क्योंकि गाइस मैं यहाँ पर बन चुका हूँ एक खतरनाक सा चीता।
ये तो थी पहली स्टोरी चीता की, अब बारी franklin की, उसकी स्टोरी देखेंगे। कहीं मत जाना और आप भी comment करके बताइए मेरी बेटी को किससे शादी करनी चाहिए।
तो गाइस मैंने अपने लिए नई नई बाइक खरीदी है। आप देख सकते हो इसका टायर मतलब कितना ज़्यादा लंबा है, कितनी लंबी गाड़ी है। ये बाइक मुझे बहुत ही ज़्यादा मस्त लग रही है। चलो घर पे चलते हैं। एक सेकंड, यहाँ पर क्या चल रहा है? ये सब लोग टीवी में क्यों देख रहे हैं इतनी भीड़ लगा के? रुक जाओ यार, अपन भी देखते हैं क्या चल रहा है टीवी में ऐसा। तो अरे तारक मेहता के उल्टे चश्मा का नया एपिसोड आ गया क्या?
ब्रेकिंग न्यूज़, लॉस सैंटोस के जू से सारे के सारे चीता भाग निकले। इस खतरनाक से विलन ने सारे चीताओं को पॉइजन कर दिया है। अब वो चीता बन चुके हैं चीता ज़ॉम्बीज। वो चीता जिसको भी खाते हैं वो लोग भी बन जाते हैं चीता। इनकी पॉपुलेशन धीरे धीरे बढ़ती जा रही है। ये चीता वायरस फैलता जा रहा है। तो अपने घर पर रहें, सुरक्षित रहें। Bye bye. अरे भाई साहब मैं आपको बता रहा हूँ ये चीता ज़ॉम्बी बहुत खतरनाक है।
अरे काइजर ये लॉस सैंटोस में क्या चल रहा है? सारे के सारे चीता जू से भाग चुके हैं और किसी खतरनाक से विलन ने उनको ज़ॉम्बी चीता बना दिए हैं। ये तो बहुत ही खतरनाक है। मैं तो अपने घर पे जा रहा हूँ, मुझे बहुत डर लग रहा है। यहाँ पे रुकना बिल्कुल भी सेफ़ नहीं है।
इतने सारे लोग, सबको काट जाओ, किसी को मत छोड़ना, सबको चीता ज़ॉम्बी बना दो।
मेरे चीता ज़ॉम्बीज मेरी बात सुनो, आज हमें पूरे लॉस सैंटोस को चीता ज़ॉम्बी में कन्वर्ट करना है। सबको खा जाओ और बना दो चीता ज़ॉम्बी। इस काले लड़के को भी पकड़ो।
मुझे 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 मत पकड़ो, मुझे मत पकड़ो, भगाओ यहाँ से। अरे कैसे ये चीता तो मेरे पीछे पीछे आ रहे हैं। अरे ये चीता वायरस तो सही में बहुत ही ज्यादा तेजी से फैल रहा है। अभी तो हमने न्यूज देखी थी और ये चीता पूरे लॉस सैंटोस में ऑलरेडी फैल चुके हैं। वहां पर जितने लोग खड़े थे उन सबको चीता खा गए। और ये देख सकते हो मेरे पीछे कितने सारे चीता आ रहे हैं। अबे तुम्हारी ऐसी की तैसी, ये लो, इन सबको तो मैं गाड़ी चढ़ा के मार दूंगा। आ, ये ले, मैं तो जा रहा हूँ अपने घर पे, मुझे बहुत ही डर लग रहा है। जल्दी जल्दी अपने घर पे चलते हैं। आप देख सकते हो पूरे लॉस सैंटोस में हर जगह चीता भाग रहे हैं और ये मेरे पीछे आने लग गया। जल्दी जल्दी मैं तो घर पे जा रहा हूँ, मुझे बहुत ही डर लग रहा है। ये चीता वायरस तो सही में बहुत ही ज्यादा तेजी से फैल रहा है। तो गाइस मैं तो अपने सीधा घर पे जाने वाला हूँ और आप देख सकते हो यहाँ पर भी कितने सारे चीता आ चुके हैं। ये पूरे लॉस सैंटोस में चीता फैल चुके हैं हर जगह। मैं अपने सीधा घर पे जा रहा हूँ, मुझे बहुत डर लग रहा है। मेरे घर के ये बहुत ही ज्यादा पास पहुंच चुके हैं। एक सेकेंड, अबे यहाँ पर क्या चल रहा है? ये सारे एवेंजर्स इधर क्या कर रहे हैं? अरे क्या हो गया, तो मेरे घर के बाहर क्या कर रहे हो?
अरे franklin, franklin हमारी मदद करो।
franklin, हमें तुम्हारी मदद की जरूरत है।
हमें लॉस सैंटोस को बचाना है, कुछ तो करो।
अरे मैं कैसे तुम्हारी मदद कर सकता हूँ, तुम क्यों आए हो इधर?
अरे franklin, पूरे लॉस सैंटोस में खतरनाक वायरस फैल चुका है, चीता वायरस। सारे के सारे लोग वायरस की वजह से चीता बनते जा रहे हैं।
अरे वो सब तो मुझे ही पता है, पर तुम मेरे पास क्यों आए हो?
franklin, तुम्हें हमें बचाना पड़ेगा। बस तुम ही हो जो कि हमें बचा सकते हो।
अरे मैं तुम्हें कैसे बचाऊंगा, तुम सब सुपर हीरो, तुम लॉस सैंटोस को बचाओ।
अरे franklin, अगर हमें चीता वायरस को खत्म करना है तो हमें उनके बॉस को खत्म करना पड़ेगा और उसके लिए हमें खतरनाक शक्तियां चाहिए और खतरनाक शक्तियां तुम्हारा सिर्फ मैजिक बोर्ड हमें दे सकता है।
ओ अच्छा, तुम्हें मेरा मैजिक बोर्ड चाहिए?
हाँ, हल्क को मैजिक बोर्ड चाहिए, उसके बाद हल्क उसको नहीं छोड़ेगा। हल्क उनके बॉस को हरी चटनी बना के पी जाएगा।
अच्छा ठीक है ठीक है, मैं तुम्हारी मदद करता हूँ, अभी ढूंढ के देता हूँ मैजिक बोर्ड। तो कौन साहब ये सारे के सारे एवेंजर्स मेरे घर पे आ चुके हैं, इनको मैजिक बोर्ड चाहिए, इनको फटाफट से मैजिक बोर्ड दे देते हैं। यहीं पर तो रखा था, एक सेकंड, मैंने कहाँ पर रखा था मुझे याद नहीं आ रहा। रुक जाओ रुक जाओ, नीचे शायद पड़ा होगा। अरे कहाँ पर रखा था मुझे मैजिक बोर्ड? अरे कैसा मुझे तो याद ही आ रहा मैंने मैजिक बोर्ड रखा कहाँ पर था। रुक जाओ, इन एवेंजर्स को ही बोलना पड़ेगा, ये ढूंढने में मेरी मदद करेंगे। अरे मेरी बात सुनो, मुझे याद नहीं है अपना ड्राइंग बोर्ड मैंने कहाँ पर रखा था, तुम सबको मिलके ढूंढना पड़ेगा।
अरे क्या मैजिक बोर्ड भी हमें ढूंढना पड़ेगा? ये कितना सा काम नहीं कर सकते तुम।
अच्छा ठीक है, फिर मैं मैजिक बोर्ड नहीं दूंगा तुमको।
अरे नहीं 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 franklin, हमारी बात सुनो, हमें वो मैजिक बोर्ड चाहिए, चलो साथ में मिलकर ढूंढते हैं।
हाँ जाओ जाओ, साथ में मिलके ढूंढेंगे। कहाँ पर है मैजिक बोर्ड?
अरे ये मैजिक बोर्ड इस पौधे में तो नहीं घुस गया। ए पौधे, मैजिक बोर्ड दे।
अरे कितना सुहाना मौसम है लॉस सैंटोस में, पर उस वायरस के बच्चे ने पूरी हालत खराब कर दी। ये मैजिक बोर्ड तो इधर भी नहीं है। अरे मैजिक बोर्ड इसके बेड के पास भी नहीं है, यहाँ पर तो किसी का कच्चा पड़ा है। छी, कितना गंदा कच्चा है।
थोर को मैजिक बोर्ड तो गैराज में भी नहीं मिल रहा।
मैजिक बोर्ड कहाँ पर हो तुम।
अरे यार कहाँ पर रख दिया मैंने मैजिक बोर्ड? मुझे तो याद ही नहीं आ रहा यार, मैंने किसी को दिया तो नहीं था ना यार।
अरे franklin, हमने पूरा घर छान मारा, हमें कहीं पर वो मैजिक बोर्ड नहीं मिला।
तुमने वो मैजिक बोर्ड कहाँ पर रखा है franklin?
हल्क को वो मैजिक बोर्ड चाहिए, लाके दो।
अरे तुमने कहाँ पर रखा था, याद करो।
याद कर रहा हूँ, याद कर रहा हूँ, रुको मुझे सोचने दो, कहाँ पर रखा था, कहाँ पर रखा था।
आज तो franklin से मैजिक बोर्ड लेकर रहूँगा। अरे franklin, अरे ये क्या, तुम तो नंगे हो रखे हो। अरे जाओ यहाँ से।
अरे रेड हल्क रुक जाओ रुक जाओ, मैं नंगा नहीं हूँ, मैंने चड्डी पहन रखी है।
अरे ये तुम क्या कर रहे हो?
अरे ये है स्पेशल योगा। बताओ बताओ तुम क्यों आए हो?
अरे franklin, मुझे तुम्हारा मैजिक बोर्ड चाहिए, दे दो ना।
मैजिक बोर्ड चाहिए? क्यों चाहिए?
अरे थैंक यू franklin.
अबे रुक जा रेड हल्क, मेरा मैजिक बोर्ड लेकर जा रहा है।
अरे बाद में वापस कर दूँगा, बाय बाय। आखिरकार मुझे मैजिक बोर्ड मिल गया।
अरे मुझे याद आ गया, मैंने वो मैजिक बोर्ड तो रेड हल्क को दिया था।
क्या तुमने उस लल्लू को क्यों दिया था?
अरे वो आया था मेरे घर पे उस दिन, उसने मांगा तो मैंने दे दिया।
अरे तुम ऐसे भी किसी को मैजिक बोर्ड दे देते हो, तुम्हें शर्म नहीं आती?
अरे वो मेरा इतना अच्छा दोस्त है इसलिए मैं दे दिया था।
अभी वो कहाँ पर मिलेगा?
वो वो तो मुझे नहीं पता।
अरे तो उसको फोन करो, जल्दी पूछो वो कहाँ पर है।
अच्छा ठीक है ठीक है, फोन करता हूँ। तो गाइस मुझे जल्दी से रेड हल्क को फोन करना है और उसे पता करना है वो कहाँ पर है। मुझे पक्का याद, मैंने वो ड्राइंग बोर्ड रेड हल्क को ही दिया था। तो फटाफट से उसको फोन लगाते हैं।
अरे बात हुई क्या?
अरे रुक जाओ रुक जाओ, फोन लग रहा है।
जल्दी लगाओ उसको फोन।
अरे इसका तो फोन ही नहीं लग रहा, इसका फोन तो बिजी आ रहा है।
मुझे पता था वो पक्का मैजिक बोर्ड लेके भाग गया होगा।
अरे नहीं नहीं ऐसा कुछ नहीं होगा, उसके घर पे चलते हैं, उसके घर पे मैजिक बोर्ड जरूर मिल जाएगा।
मैं उसके घर नहीं जाऊँगा, तुम जाओ।
मैं भी नहीं जाऊँगा।
मैं भी नहीं जाऊँगी, वो बहुत ही गंदा है।
अरे तो किसी को तो चलना पड़ेगा ना मेरे साथ।
अरे franklin तुम टेंशन मत लो, मैं तुम्हारे साथ चलूँगा। मैं भी चलूँगा।
अच्छा ठीक है, आयरन मैन स्पाइडरमैन तुम मेरे साथ चलो, हम वो बोर्ड कर लेके आते हैं। तो गाइस सर अभी मुझे पता चल चुका है वो मैजिक बोर्ड मैंने किसको दिया था, रेड हल्क को। और अभी हम वो मैजिक बोर्ड उससे लेने जा रहे हैं। जल्दी जल्दी आ जाओ आयरन मैन, हमें लॉस सैंटोस को बचाना है।
अरे franklin, अगर वो मैजिक बोर्ड रेड हल्क के पास नहीं मिला ना तो मैं तुम्हें नहीं छोड़ूँगा।
अरे तुम टेंशन मत लो, हमें वो मिल ही जाएगा, शायद तक तो मिल ही जाएगा।
अरे franklin,
अरे नहीं नहीं पक्का मिल जाएगा, तुम टेंशन मत लो, हम वो मैजिक बोर्ड लेके रहेंगे। इन चीताओं की ऐसे की तैसे ये लो।
अरे franklin इनको मत मारो।
अरे क्यों नहीं मारू?
ये लॉस सैंटोस के आम आदमी हैं जिनको चीता ने काट काट के ज़ॉम्बी चीता बना दिया है। अगर तुम इनको मारोगे मतलब तुम लॉस सैंटोस वालों को मार रहे हो।
और बात तो तेरी सही है आयरन मैन, हमें इनको नहीं मारना चाहिए। चलो फटाफट से चलते हैं रेड हल्क के घर पर। तो गाइस सर अभी हम उस रेड हल्क के पास पहुँचने वाले हैं।
अरे franklin, जैसे जैसे हम उसके पास पहुँचते रहे कितनी सारी सिक्योरिटी बढ़ती जा रही है।
बात तो सही है, हमें कितनी सारी सिक्योरिटी है। ये पुलिस वाले यहाँ पर क्या कर रहे हैं? रुक जाओ यार, आप गाड़ी को रोक देते हैं। आप देख सकते हो यहाँ पे ये आर्मी वाला यार गन लेके बैठा है, इतने सारे पुलिस वाले यहाँ पर हैं। आ जाओ आ जाओ फटाफट से रेड हल्क के पास चलते हैं। वो देखो वो रहा सामने रेड हल्क।
मैं इस लॉस सेंटोस का प्रेसिडेंट बनके पूरे लॉस सेंटोस को ठीक कर दूंगा। आप सबको मुझे वोट देना होगा और अगर वोट नहीं दोगे तो मैं अपने ड्राइंग मैजिक बोर्ड से खुद वोट ले लूंगा। हा, हा, हा।
तो काइजर हमें अपना रेड हल्क तो मिल चुका है, अब बस हमें अंदर जाना है। अंकल अंकल मुझे अंदर जाने दो।
रुक जाइए सर, आप अंदर नहीं जा सकते।
अरे मुझे रेड हल्क से मिलना है।
सर सारे के सारे लॉस सेंटोस वाले रेड हल्क से मिलना चाहते हैं, नहीं मिल सकते, जाइए यहाँ से।
अरे मैडम इनको बोलो ना मुझे अंदर जाना है।
अरे मैं क्या बोलूं, एक बार में बोला समझ नहीं आता, निकलो यहाँ से।
अरे आयरन मैन स्पाइडरमैन ये तो जाने नहीं दे रहे।
अरे franklin कुछ तो करना पड़ेगा, हमें रेड हल्क से मिलना पड़ेगा।
रेड हल्क से मिलना तो है पर कैसे जाए? रुक जाओ, रुक जाओ, इधर आओ, इधर आओ, चुपचाप से इधर आओ।
अरे क्या हो गया franklin?
अरे यहाँ से हम एक और चुपचाप रास्ता निकालेंगे। अभी यहाँ से चुपचाप से चलते हैं, कोई हमें देख नहीं पाएगा। मुझे रेड हल्क के पास पहुंचना है और ये सब मुझे करना पड़ेगा। ओह आ गए, आ गए, जल्दी जल्दी तुम भी आ जाओ।
ओके franklin हमारे।
तो गाइस आप देख सकते हो हम रेड हल्क तक बस पहुंचने वाले हैं। आयरन मैन स्पाइडरमैन भी आ चुके हैं। रेड हल्क मैं आ गया।
अरे franklin तुम कहाँ से आ गए?
अरे मैं अपना ड्राइंग मैजिक बोर्ड लेने आया हूँ, मुझे मेरा ड्राइंग मैजिक बोर्ड दे दो।
तुम्हें कोई मैजिक बोर्ड नहीं मिलेगा, निकल जाओ यहाँ से।
अरे ऐसा क्यों बोल रहे हो? तुमने बोला था कि तुम मुझे वापस दोगे, मुझे मेरा ड्राइंग बोर्ड वापस दो।
सिक्योरिटी ये कहाँ से आ गया? इसको बाहर निकालो। हल्क सर की स्पीच खराब मत करो। तुम कहाँ से आए हो? कौन सी मीडिया से हो तुम?
अरे हम कोई मीडिया वीडिया से नहीं है, वो हमारा मैजिक बोर्ड है, हमारा मैजिक बोर्ड दो।
अच्छा वो तुम्हारा मैजिक बोर्ड है? ऐसे तो फिर पूरा लॉस सेंटोस मेरा है, खरीदना चाहोगे?
अबे और टकले क्या बोल रहा है, वो मेरा मैजिक बोर्ड है, मुझे मेरा मैजिक बोर्ड दो।
सिक्योरिटी ये क्या चल रहा है? पकड़ो इसको।
अबे चलो यहाँ से निकलो, यहाँ से सबके सब रुक जाओ वरना मैं इस हल्क की खोपड़ी खोल दूंगा।
franklin ये तुम बहुत ही गलत कर रहे हो।
मैं कुछ गलत वलत नहीं करा। अबे तुम सबके सब निकलो यहाँ से वरना सबको मार दूंगा।
हल्क सर को मत मारो, तुम बहुत ही बड़ी मुसीबत में चले जाओगे।
अरे मुसीबत मुसीबत मैं देख लूंगा। अबे ये हेलीकॉप्टर पर ये कर रहा है, ए निकल यहाँ से, जल्दी निकलो वरना इसको गोली मार दूंगा। पूरा का पूरा एयरपोर्ट खाली करो। अब बोल हल्क क्या बोल रहा था?
अरे franklin तुम ये बिल्कुल अच्छा नहीं कर रहे, तुम्हें पता नहीं है मैं लॉस सेंटोस का प्रेसिडेंट बनने वाला हूँ।
अबे लॉस सेंटोस का प्रेसिडेंट तू मेरे बोर्ड की वजह से बन पा रहा है, वरना तेरे पास ये महंगे महंगे जेट और इतना पैसा नहीं आता।
अरे franklin देख क्या रहे हो, मार दो उसको।
क्या बोलता है आयरन मैन, मार दिया जाए या छोड़ दिया जाए?
मैं तो बोलता हूँ मार दिया जाए।
मार दिया जाए तो फिर ये ले। एक तो मेरा मैजिक बोर्ड लेके जाता है और ऊपर से मेरे सिक्योरिटी गार्ड को मेरे को बाहर भगाने को बोलता है, ये ले।
अरे बस franklin अपने गुस्से को शांत करो, अभी हमें दुनिया के सारे चीताओं को रोकना भी है।
अरे आयरन मैन तुम टेंशन मत लो, हम उस चीता वायरस को रोक देंगे क्योंकि हमें अपना मैजिक बोर्ड मिल चुका है। चलो फटाफट इसको प्लेन के अंदर डालो, हम यहाँ से निकलते हैं। तो काइजर अभी हमने मैजिक बोर्ड अपना रख लिया है, आयरन मैन और स्पाइडरमैन भी हमारे साथ बैठ चुके हैं और हम इस प्लेन में यहाँ से निकलने वाले हैं, सीधा जाने वाले अपने घर पे और अपने मैजिक बोर्ड पर कुछ ऐसा बनाएंगे जिससे हम इस खतरनाक वायरस को खत्म कर पाए। चलो काइजर फटाफट से प्लेन को हमने टेक ऑफ कर लिया है। अब ये वायरस ज्यादा देर टिकने नहीं वाला, इसका दी एंड होने वाला है क्योंकि हमारे पास अपना ड्राइंग मैजिक बोर्ड आ चुका है। तो गाइस अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो फटाफट से लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर देना क्योंकि वायरस को हम खत्म करने वाले। और अगर आप comment में लिखोगे गुड लक franklin तो ये वायरस और भी ज्यादा जल्दी खत्म होगा, तो फटाफट से comment में लिख दो। तो गाइस अभी हम अपने घर पे आ चुके मैजिक बोर्ड पे लेके और सारे के सारे एवेंजर्स तैयार हैं। बस हमें ये नहीं पता कि बनाना क्या है जिससे हम ये सारे के सारे चीता वायरस को खत्म कर पाए। किसी के पास कुछ आइडिया है क्या? कुछ हम ऐसा बना दे जिससे ये सारा चीता वायरस खत्म हो जाए।
हल्क के पास आइडिया, हल्क बताएगा।
आओ हल्क बताओ तुम्हारे पास क्या आइडिया है?
हल्क तुमको बना के बताएगा, इससे सारा चीता वायरस खत्म हो जाएगा। <laughs>
तो गाइस यार देखते हैं अपना हल्क क्या बनाने वाला है जिससे सारा चीता वायरस खत्म हो जाएगा।
ये सब के सब लोग मुझे बोलते रहते हैं कि हल्क कुछ काम का नहीं है, पर हल्क आज कुछ ऐसा काम करेगा ये सब लोग मुझे हमेशा याद रखेंगे। आज इस वायरस का तोड़ तो हल्क निकालेगा, देख लेना। मैं ऐसी चीज बनाने वाला हूँ जिससे वो सारे के सारे चीता पेट दर्द के मारे मर जाएंगे और लॉस सैंटोस हमेशा हमेशा के लिए छोड़ देंगे। <laughs> बहुत ही मजा आएगा। हल्क को ये खाना बहुत ही पसंद है और हल्क उन चीताओं को इतना सारा खाना खिलाएगा वो सब के सब भाग जाएंगे। ये हल्क की सबसे फेवरेट डिश है। <laughs> मुझे यहाँ पे चाहिए सॉस क्योंकि सॉस के साथ आता है मजा, और यहाँ पे चाहिए मेयोनीज क्योंकि मेयोनीज के साथ आता है और भी ज्यादा मजा। और यहाँ पर पड़ा होगा मेन्यू जिसमें सारी चीजें लिखी होगी, चीज वाला, वेज वाला, जो भी चाहिए यहाँ पर सब मिलेगा। देखते हैं आप सब में से कौन गैस कर पाएगा मैं क्या बना रहा हूँ। फटाफट से comment करके बता दो। जो भी गैस करेगा उसको मेरी तरफ से दस रुपए का इनाम। इसके ऊपर डॉट होते हैं, ये ब्रेड जैसा होता है, इसके ऊपर हम डॉट लगाएंगे और अब हम इसके ऊपर टमाटर और थोड़ी सब्जियां लगाएंगे। फिर इसके बाद ये बहुत ही अच्छा हो जाएगा और थोड़े पत्ते भी लगाएंगे। ये हो गया टमाटर, ये हो गया आलू, ये हो गई इसकी पैटी और ये हो गई इसकी घास, और ये हो गया हरा हरा खीरा। अब इसको पूरा कलर कर देते हैं। अगर आपको समझ आ गया है मैं क्या बनाने वाला हूँ, फटाफट से comment करके बता दो। ये लाल लाल सॉस मेयोनीज तो व्हाइट ही होती है। और ये हमारे पास मेन्यू, और ये हमारी ड्राइंग कंप्लीट हो चुकी है, इसका टायर भी बन चुका है। और ऐसे हमें चाहिए दस दस बर्गर स्टैंड।
अबे हल्के बच्चे, ये क्या बना दिया? ये इतनी सारी बर्गर की शॉप क्यों बना दी?
अरे मैंने सोचा सारे चीताओं को बर्गर खिला खिला के मार देते हैं।
वाह क्या सोचा है, बर्गर खिला के चीता मार देंगे, बहुत बढ़िया। मैंने भी क्यों नहीं सोचा, इस हल्क बैंगन में क्या ही दिमाग होगा।
ए मैं बैंगन नहीं हूँ, मैं हूँ ककड़ी, हरी हरी ककड़ी।
अबे तेरे दिमाग में तो भूसा भरा हुआ है ना, किसी और के पास कोई आइडिया है जिससे हम सारे चीताओं को खत्म कर पाएंगे?
अरे franklin तुम टेंशन मत लो, मेरे पास ऐसा आइडिया है जो कि सारे चीता वायरस को खत्म कर देगा।
क्या क्या आइडिया है?
मैं तुम्हें बना के दिखाऊंगा।
अरे एक तो आज सबको कलाकार बनना है, जल्दी बना।
अरे franklin भैया आप टेंशन मत लो, मैं ज्यादा देर नहीं लेने वाला। मैं एक ऐसी चीज बनाऊंगा जो कि मुझे बचपन से चाहिए थी, जब मैं बच्चा था तब से मुझे ये चाहिए। और ये हमारी मदद भी कर सकता है सारे चीताओं को इस लॉस सैंटोस से भगाने के लिए। ये बहुत ही ज्यादा क्यूट है, इसको देख के सारे चीता ऑटोमेटिकली भाग जाएंगे। इसकी यहाँ पर चड्डी बना देते हैं, ये बन गई इसकी चड्डी। और यहाँ पर मैं इसके पैर बना देता हूँ। कितना ज्यादा क्यूट लगने वाला है, मैं तो सोच भी नहीं सकता। ये इसके पैर बन गए छोटे छोटे, इसके हाथ बन चुके हैं, इसके पैर बन चुके हैं। और अब इसके ऊपर थोड़ी सी कलाकारी करने की बारी। चलो चलो फटाफट से इसके ऊपर पूरी की पूरी कलाकारी कर देते हैं ताकि ये बहुत ही अच्छा लगे। अब थोड़ी मुंह के ऊपर भी कलाकारी करेंगे ताकि ये मेरा बेटा लगे, क्योंकि मैं बना रहा हूँ एक बेबी स्पाइडरमैन। franklin भैया को भी बताना मत, वरना वो मेरे पर बहुत ही गुस्सा करेंगे, मुझे ये कंप्लीट नहीं करने देंगे। और मैं इसको पूरा कंप्लीट करना चाहता हूँ, बिल्कुल स्पाइडरमैन जैसा लगना चाहिए ये। स्पाइडरमैन स्पाइडरमैन तूने चुराया मेरे दिल का चैन। अरे मैं क्या बोल रहा हूँ, मैं तो स्पाइडरमैन हूँ, मैं किसका दिल चुराऊंगा। चलो फटाफट से इसकी बढ़िया बढ़िया आंखें बना देते, एकदम स्पाइडरमैन वाली आंखें। अब इधर से ही बना देते स्पाइडरमैन वाली आंखें। अब इसके अंदर और आंखें, ये तो बिल्कुल मेरी तरह लग रहा है। बेबी स्पाइडरमैन मैं इसका नाम रखने वाला हूँ। और थोड़े से यहाँ पर भी इसके मुंह पर बना देते हैं। वाह वाह कितना ज्यादा अच्छा लग रहा है ये। और ये कंप्लीट हो चुका है। अब इसके अंदर कलर करने वाला हूँ मैं रेड रेड, क्योंकि मैं पूरा का पूरा रेड हूँ इसलिए पूरा इसको मैं रेड करने वाला हूँ। Red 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 red. एक सेकंड, इसकी चड्डी मुझे व्हाइट करनी होगी। इसकी चड्डी मैंने व्हाइट कर दी। अब इसके पैर भी रेड कर देंगे। और इसकी आंखें होने वाली है काली। और ये मेरा बेबी स्पाइडरमैन हो गया रेडी।
अबे स्पाइडरमैन, अब ये क्या बना डाला?
बेबी स्पाइडरमैन मेरा बच्चा, मुझे हमेशा से बेबी स्पाइडरमैन चाहिए था, ये कितना क्यूट है।
अबे तेरे क्यूट का ये क्या करेगा? इस ये क्या चीता मारेगा?
नहीं नहीं, ये तो मेरा बच्चा है, ये क्यों चीता मारेगा? ये चीता नहीं मारेगा।
अरे तो इसको बनाया क्यों?
आ, वो तो ऐसे बना दिया।
तुम सब के सब लोग पागल हो चुके हो। हमें पूरे के पूरे लॉस सेंटोस को बचाना है। कोई बर्गर बना रहा है तो कोई बेबी स्पाइडरमैन, इस बच्चे को मैं मार दूंगा। तुमको कुछ नहीं आता, मुझे ही कुछ करना पड़ेगा। मैं तुम्हारे भरोसे नहीं रख सकता, मुझे कुछ ऐसा बनाना पड़ेगा जिससे हम लॉस सेंटोस को बचा पाए। और मुझे पता है मुझे क्या बनाना है। तो काइजर ये हल्क और स्पाइडरमैन ने क्या बनाया मुझे तो समझ नहीं आया, पर अब मुझे कुछ ऐसा बनाना पड़ेगा जिससे मैं सही में उन चीतास को रोक सकूं। और काइजर मेरे पास एक आइडिया तो आया है, मैं बनाने वाला हूं एक जेल जिसमें मैं सारे चीताओं को पकड़ के डाल दूंगा। फिर ये लॉस सेंटोस में वायरस फैलेगा नहीं और बस सारे के सारे लोग यार ह्यूमन ही बने रहेंगे, चीता नहीं बनने वाले, क्योंकि ये ज़ॉम्बी वायरस सही में बहुत ही ज्यादा खतरनाक है। तो इन सारे चीताओं को मुझे लॉस सेंटोस वालों से दूर करना पड़ेगा। तो फटाफट से यहाँ पे जेल को फटाफट से बना देते हैं ताकि हम सारे चीताओं को इसमें पकड़ के डाल सके। तो गाइस ये आइडिया आपको कैसा लगा फटाफट से comment करके बता दो। चारों तरफ से ये बंद होना चाहिए ताकि वो चीता कोई भी बाहर ना जा सके। और इसको मैं ऐसे भी बंद करने वाला हूं, वो चीता वरना बीच में से निकल के चले जाएगा, मुझे वो चाहिए नहीं, इसलिए बीच में से बंद कर देते हैं। और हम इसका एक लॉक भी बनाना पड़ेगा जो कि होना चाहिए बहुत खतरनाक। इसका ताला यहाँ पर बनने वाला है, ताले के अंदर होगा एक और ताला और यहाँ पे लगेगी उसकी चाबी। और इसकी चाबी भी बना देती हूँ कि चाबी हमेशा मेरे पास ही रहनी चाहिए। तो फटाफट से उस चाबी को भी बना देते हैं जो कि हमेशा मेरे पास रहने वाली है। तो यहाँ पर हो चुका है सर्कल कंप्लीट। अब ये यहाँ पर ऐसे, ये ऐसे और ये ऐसे। तो काइजर हमारी चाबी भी यहाँ पर कंप्लीट हो चुकी है, हमारा जेल भी। तो काइजर हमारी ड्राइंग यहाँ पर कंप्लीट हो चुकी है और आप देख सकते हो मैंने पूरा का पूरा जेल यहाँ पर बना दिया है। कैसा लगा मेरा आइडिया?
अरे franklin, तुम्हारा आइडिया अच्छा है, पर मैं तुम्हें बता दूं लॉस सेंटोस में लाखों की तादाद में चीता घूम रहे हैं और तुम इसमें एक दो चीता रख पाओगे।
बात तो सही है, इसमें एक दो चीता आएंगे और ये जेल फुल हो जाएगा। और इतना बड़ा मैं जेल बना नहीं सकता जिससे वो सारे के सारे लाखों इसमें आ जाएं।
अरे franklin, कुछ ऐसा बनाओ जिससे तुम उनके बॉस को खत्म कर पाओ।
बॉस को खत्म कर पाओ। पहली बार हल्क ने कुछ काम की बात करी है, आज तक इतनी दिमाग की बात मैंने नहीं देखा कि हल्क ने कभी करी हो। तो काइजर हमें कुछ ऐसा बनाना पड़ेगा जिससे हम उनके बॉस को हरा पाए। और मुझे पता है मुझे क्या बनाना है, चलो फटाफट से बनाते हैं। तो काइजर जेल वाला आइडिया अच्छा भी था और उसी टाइम बुरा भी था। मतलब यार मैं सारे के सारे चीतास को एक ही जेल में तो डाल नहीं सकता, पर आप टेंशन मत लो, मेरे पास एक और खतरनाक सा आइडिया आ चुका है और ये वाला आइडिया पक्का काम करने वाला है, क्योंकि हमें उन चीतास को नहीं हराना, हमें उनके बॉस को हराना है। उनका बॉस अगर हार गया तो ये सारे के सारे चीता ऑटोमेटिकली यहां पर हार जाएंगे तो अभी हम एक खतरनाक सा चीता बनाने वाले हैं। ऐसा चीता किसी ने नहीं देखा होगा। यहाँ पर बनने वाला एक डोले शोले वाला चीता, वो बहुत ही ज्यादा खतरनाक होने वाला है। बस आप देखते रहो मैं क्या खतरनाक चीज बनाने वाला हूं। ऐसा चीता आज तक लॉस सैंटोस में क्या पूरी दुनिया में पैदा नहीं हुआ है, और इसको पैदा मैं कर रहा हूं, मतलब मैं पैदा नहीं कर रहा, मैं तो सिर्फ ड्राइंग कर रहा हूं और उसको पैदा करेंगे ड्राइंग करके, फटाफट से कर देते हैं। अभी हमने यहाँ पे इसकी बॉडी खतरनाक सी बना दी है। अब इसके हमको पैर भी खतरनाक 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 यहाँ मैं पैर बनाने वाला हूं ताकि ये बहुत ही ज्यादा खतरनाक लगे। अभी आप देख सकते हो इसके पैरों में भी कितनी ज्यादा मसल्स है। अब इसको फटाफट से यहां पर कंप्लीट करते हैं। इसका यहां पर ये पैर कंप्लीट करते हैं और ये वाला पैर भी यहां पर बन चुका है। तो गाइस बार बार से तो ये कंप्लीट हो गया, पर हमें इसको और भी ज्यादा खतरनाक करना है, इसलिए मैं इसकी पावर बढ़ाऊंगा ऐसे करके। और गाइस ये सही में बहुत ही ज्यादा खतरनाक होने वाला है। इसकी चेस्ट है बहुत ही ज्यादा खतरनाक, इसके एब्स है बहुत ही ज्यादा खतरनाक, इसके एब्स बना देते हैं फटाफट से। यहाँ पे इसके बन चुके हैं छह छह नौ नौ एब्स, बहुत सारे एब्स हमने यहाँ पर इसके बना दिए। अब बारी बाकी की बॉडी की, तो थोड़े से यहाँ पे हम स्टाइल्स करने वाले हैं। और यहाँ पर इसकी पहले तो अंगुलियां बना देते हैं। तो यहाँ पर इसकी अंगुलियां बन चुकी है और साथ में इसके ये बहुत ही बड़ा चाकू जो कि इसके हाथ में हमेशा लगा हुआ रहता है, मतलब इसके नाखून यार सही में बहुत ही बड़े होने वाले हैं। और चीता के नाखून तो होते ही बड़े, तो कोई दिक्कत नहीं है। तो इस साइड भी हम एक और बड़ा सा नाखून लगा देंगे जो कि और भी ज्यादा खतरनाक लग रहा है। तो आप देख सकते हो हमारा चीता कितना ज्यादा मस्त लगने लग गया है। तो अभी हमने इसको यहाँ पे तो कंप्लीट कर दिया, अब हम इसका मुंह बनाने वाले हैं। सबसे पहले इसकी बड़ी बड़ी आईब्रोज, इतनी बड़ी आईब्रोज आपने कभी नहीं देखी होगी। इस चीता की आईब्रोज सही में बहुत ही ज्यादा बड़ी है। अब हम इसको आंखें चाहिए, आंखें इसकी बनाएंगे। अब यहाँ पर इसकी आंखें हमने बना दी है और इस साइड वाली आंख भी बना देते हैं। तो आंख यहाँ पे हमारी बन चुकी है और इसका मुंह होने वाला है चीता जैसा, बिल्कुल सेम टू सेम। तो इसकी नाक होगी बहुत ही छोटी और मुंह भी ऐसा अजीब सा होता है जो कि चीता का होता है। पर अब यार चीता लग नहीं रहा, पर इसको कलर करने के बाद बहुत ही अच्छा चीता लगने वाला है। टेंशन मत लो, फटाफट से इसको यहाँ पर कर देते हैं। और इसके पैरों भी थोड़ा सा करंट वरंट दे देते हैं, उसके पैरों को हम यहाँ पे बंद कर दे देंगे। और इसके बाद हम इसको कलर करने वाले हैं। कलर करने के बाद ये बहुत ही ज्यादा खतरनाक लगने वाला है। तो सबसे पहले हमें यहाँ पे थोड़ी सी ड्राइंग करनी है ताकि ये बहुत ही ज्यादा रियल चीता लगे। चीता के हर जगह ऐसे धब्बे बने हुए होते तो इसको भी देना जरूरी है। तो ये हमारा कंप्लीट हो चुका है यहाँ पे और इसको फटाफट से कलर करते हैं। सबसे पहले चीता का कलर येलो कलर, हर जगह येलो कलर करेंगे, येलो या फिर गोल्डन, गोल्डन ज्यादा अच्छा लग रहा है, गोल्डन कलर करते हैं। इधर भी हम करेंगे थोड़ा सा गोल्डन कलर, पैरों में गोल्डन कलर, और ये सारा सारा गोल्डन कलर हमारा कंप्लीट हो चुका है, बस मुंह पे और करना बाकी है। तो ये हमारा कंप्लीट हो गया। एक सेकंड यार, इसका आधा मुंह है चीता का गोल्डन होता है और बाकी यार व्हाइट होता है, तो हमें इसको व्हाइट करना पड़ेगा।
इसको यहाँ पर हमने बना दिया है और इसका मुंह हो चुका है यहाँ पर व्हाइट। अब हमें चाहिए ब्लैक कलर, जो कि इसके सारे के सारे स्ट्रिप्स में हम भरने वाले हैं। हर जगह ब्लैक ब्लैक, आंखों में ब्लैक। अब इसके हमने यार ये तिकोने तिकोने चीजों पे ब्लैक कलर कर दिया है, तो ये सब यार ब्लैक बहुत ही ज्यादा मस्त लग रहा है। और ये यहाँ पे इसका व्हाइट ही रहने वाला है, और ये भी इसको ब्लैक कर दे तो ये बहुत ही ज्यादा मस्त लग रहा है। और इसके नाखून भी तो ब्लैक होने चाहिए। यहाँ पे छोटे छोटे जो इसके अंगुलियां हैं इसको भी ब्लैक कर देते हैं, और ये भी हो चुके हैं ब्लैक। तो हम इसके पैर तो व्हाइट ही रहेंगे, इसमें थोड़ी सी डिजाइन बना देंगे ताकि इसके पैर में भी थोड़े अंगूठे लगे। मतलब ऐसे यार ऐसा नहीं लगना चाहिए कि इसके यार अंगूठे अंगूठे नहीं है, अंगुलियां नहीं है। और ये हमारा कंप्लीट हो चुका है। और अब इसकी मेन चीज आंखों में कलर, और आंखों में सोच रहा हूं मैं ग्रीन कलर करने का, कैसा लग रहा है फटाफट से comment करके बताओ। और इसकी आईब्रोज को भी हम कलर करेंगे, जो कि करेंगे येलो कलर। यहाँ पे इसका येलो कलर हो चुका है, और ये बीच में से थोड़ा इरेज करना पड़ेगा, ये लाइन आ रही है इसमें, इसको इरेज कर देते हैं फटाफट से। तो गाइस अब यहाँ फटाफट से comment करके बताओ कैसा लग रहा है हमारा खतरनाक सा चीता। मुझे तो बहुत खतरनाक लग रहा है। अब इसको रियल लाइफ में मंगा के देखते हैं कैसा लगने वाला है। एक सेकंड, उससे पहले इसकी पावर बढ़ा लेते हैं, वरना ये बहुत ही कमजोर होगा। इसकी पावर होगी 1000 गुना एक नॉर्मल चीता से। ये होने वाला है एक खतरनाक सा चीता। ऐसा लॉस सैंटोस में पूरी दुनिया में कोई चीता नहीं है। तो गाइस आप देख सकते हो फाइनली ये सूट रेडी हो चुका है, ये खतरनाक सा चीता वाला सूट। मैं इस खतरनाक से सूट से चीता को नहीं मारने वाला, मैं उनके बॉस को मारने वाला हूं। मैंने ये सोचा नहीं, अगर हमें ये सारे चीता ज़ॉम्बी वायरस को खत्म करना है तो हमें उनके बॉस को खत्म करना पड़ेगा। तो मैं डायरेक्ट उनके बॉस को खत्म करने वाला हूं इस खतरनाक से चीता वाले सूट से। उनका बॉस मेरे से नहीं बचने वाला, मैं उसको बिल्कुल नहीं छोड़ूंगा। आखिरकार वो दिन आ गया जिस दिन लॉस सैंटोस से ये सारा का सारा चीता वायरस जाने वाला है, क्योंकि मैं इस ऑक्टोपस जैसे दिखने वाले विलन को खत्म करने वाला हूं।
तुम मुझे अपने सपने में भी नहीं मार सकते।
अब इस सपने में तो मैंने तेरे को 10 बार मार दिया है, अब मैं तेरे को रियल लाइफ में मारने वाला हूँ। ये जो तो अपने साथ में सारे सारे लंगूर लेके घूम रहा है, ये सब के सब वापस से लॉस सैंटोस वासी बनने वाले हैं, क्योंकि तू मरने वाला है।
तुमको क्या लगता है मैं इतनी जल्दी हार मान लूंगा? मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगा।
तो आजा फिर देखते हैं कौन किसको नहीं छोड़ेगा। ये ले मोटे। तो काइजर इन चीताओं के बॉस को मैं बिल्कुल भी नहीं छोड़ने वाला, इसने बहुत परेशान कर लिया लॉस सैंटोस। लग गई तेज। अबे बात कर रहा हूँ, दो मिनट दिखाई नहीं दे रहा, इतनी तेज तेज मारे जा रहा है। इसकी तो ऐसी की तैसी, बचाओ मेरे को, कहाँ फेंक दिया। अभी तो ज्यादा ताकत दिखा रहा है।
मैंने बोला था तुम मुझसे नहीं लड़ सकते। मैं कोई लल्लू पंजू चीता मॉन्स्टर, मैं कोई लल्लू पंजू विलन नहीं हूँ। मैं दुनिया का सबसे ताकतवर विलन हूँ।
हाँ वो तो अभी पता चल ही जाएगा कितना ताकतवर है। अरे ये लाते क्यों मारे जा रहे हैं? अबे रुक तो जा। अरे मारे ही जा रहा है। अब तू आ, अब तू आ, किधर है तू? मैं तेरे को नहीं छोड़ूंगा। ये, ये ले, इसकी तो ऐसी की तैसी कब से लाते मारे जा रहा है। मैं दिखाता तेरे को। ये ये ले। तो काइजर कब से मुझे परेशान कर रहा है लाते मार मार के, अब मैंने भी इसको एक दो मारी तो इसको समझ आया। इधर तेरी तो ऐसी की तैसी तालियां मार मार के इसको भगाऊंगा। ये ले, ये ले, निकल यहाँ से।
मुझे परेशान मत कर, मैं इस लॉस सेंटोस को अपना बनाना चाहता हूँ। पूरे लॉस सेंटोस वासियों को मेरा गुलाम बनाना चाहता हूँ। लॉस सेंटोस को हड़पने के बाद पूरी दुनिया को अपना गुलाम बनाऊंगा। रुक जा।
अबे क्या पूरी दुनिया को गुलाम बनाएगा, चल फुट यहाँ से। अबे ये कैसा सा है, बोल रहा है दुनिया को गुलाम बनाएगा, ये बोल रहा है दुनिया को गुलाम बनाना चाहता है, और इसकी हालत तो देखो।
रुक जाओ, मेरी बात सुनो, तुम मेरे साथ हाथ मिलाओ, हम दोनों साथ में पूरी दुनिया में राज करेंगे।
अच्छा चल खड़ा होकर दिखा, ये ढंग से खड़ा तो हो नहीं पा रहा है और ये बोल रहा है ये राज करेगा। चल निकल यहाँ से। अरे काइजर ये तो बहुत ही ज्यादा कमजोर निकला। या तो ये भी हो सकता है हमारा चीता मॉन्स्टर और भी ज्यादा खतरनाक है, हम इतने ज्यादा ताकतवर है ये हमारा कुछ नहीं कर सकता। मैंने इसकी हालत बिल्कुल खराब कर दी है।
मैं तो तुम्हारे साथ मजाक कर रहा था, अब मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगा। इधर आ, ये ले।
अरे ये कहां से उड़ गया? अबे मुझे लगा ये मर गया, इसने हार मान ली, ये तो मुझे ही मारने लगा। तेरी तो ये ले, साले मेरे साथ नाटक कर रहा है, इसकी तो ऐसी की तैसी। मुझे लगा ये मर गया, मैं इसको छोड़ने वाला था, सही में मैं इसको जिंदा छोड़ देता, पर अब नहीं छोड़ने वाला, इसने मुझे पागल बनाया। ये ले,
मैं तुझे भी काट लूंगा, फिर तू भी ज़ॉम्बी बन जाएगा।
ए, ऐसा मत कर, मुझे मत काट। अरे ये तो मेरे को काटने की बात कर रहा है।
रुक जा, मैं तुझे काटूंगा।
अरे ये तो चीटिंग है। अरे लड़ाई करने की बात हुई थी, काटने वाटने की नहीं हुई थी। अरे ये तो मेरे पीछे आ रहा है। एक सेकंड, मैं ऐसे डर के क्यों भाग रहा हूँ? इधर आ, इसकी तो ऐसे की तैसी मुझे काटेगा, इसको मैं नहीं छोड़ूंगा, इसको पटक उठा उठा के पटकूंगा। ये ले, ये मुक्का खा, ये लात का, इसको मैं नहीं छोड़ने वाला, ये मुझे काटने वाला था, मैं इसको काटूंगा। अम नम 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 नम। तो गाइस लगता है इस विलन की स्टोरी तो यहीं पर खत्म हो चुकी है और ये मर चुका है, मतलब लॉस सेंटोस से सारा वायरस भी चला जाएगा और लॉस सेंटोस हमारा वापस से प्यारा प्यारा लॉस सेंटोस हो जाएगा। तो मैं खतरनाक सा चीता तो बन चुका हूं, तो फटाफट से चलते हैं चीता गर्ल के पास और उससे शादी करते हैं। मुझे लगता है मैं ही सबसे खतरनाक हूँ।
वाह, franklin भी एक खतरनाक चीता बन चुका है, पर अभी भी लॉयन बाकी है। अब हम देखेंगे लॉयन की कहानी, कैसे वो बनेगा वीकेस्ट टू strongest लॉयन।
तो गाइस सर अभी मैं लॉयन तो बन चुका हूँ और मुझे अपग्रेड होना है और मुझे सामने डॉक्टर स्ट्रेंज दिख रहा है। यहाँ पर क्या चल रहा है?
उड़ी बाबा मेरे बच्चे तुम साइकिल चला सकते हो।
नहीं पापा, मुझे बहुत ही ज्यादा डर लग रहा है, मैं ये साइकिल नहीं चलाऊंगा।
उड़ी बाबा साइकिल चलाना बहुत ही इजी होता है, ये शेर का बच्चा भी साइकिल सिखा सकता है तुम्हें।
क्या मैं?
मेरे बच्चे को साइकिल चला के दिखाओ, तुम जो बोलोगे मैं वो करूंगा।
क्या जो बोलोगे वो करूंगा? अरे काइजर अगर मैं डॉक्टर स्ट्रेंज को बोलूं मुझे अपग्रेड करने के लिए तो वो मुझे अपग्रेड कर सकता है, पर मुझे बस इस साइकिल को चलाना होगा।
पापा मुझे नहीं लगता ये शेर का बच्चा चला सकता है।
अरे काइजर अगर मैं इंसान होता तो दो मिनट में चला के दिखा देता, पर अभी तो मैं शेर हूँ, कैसे चलाऊंगा?
उड़ी बाबा मुझे अपने बच्चे का डर निकालना है। अगर तुम ये साइकिल चला लोगे तो उसका डर निकल जाएगा।
हाँ पापा, अगर इसने साइकिल चला ली तो मैं भी चलाऊँगा।
अरे काइजर, मुझे साइकिल को कैसे भी करके चलाना ही पड़ेगा। अगर मुझे अपग्रेड होना है तो फटाफट से बैठ जाते हैं साइकिल पर और इसको चलाते हैं। ये देखो, साइकिल चल गई।
बच्चे, ये देखो, ये साइकिल चला पा रहा है।
अरे वाह, ये तो बहुत ही अच्छी साइकिल चला रहा है। वाह, ये शेर तो बहुत अच्छी साइकिल चलाता है।
देखा बच्चे, साइकिल से डरने की जरूरत नहीं है, ये बहुत ही ज्यादा इजी होती है चलाना। ले बच्चे, अब तू भी चला ले।
पापा पापा, अब तो मैं भी साइकिल चलाऊंगा। वाह, साइकिल चलाने में तो बहुत ही मजा आ रहा है। ये ये वाह, बहुत ही ज्यादा मजा आ रहा है। हेलो दीदी, मेरे को साइकिल चलाना आ गई।
अरे बाबा, बहुत बहुत शुक्रिया, तुमने मेरे बच्चे को साइकिल चलाने का डर निकाल दिया।
अरे थैंक यू से काम नहीं चलेगा, आपको मेरा एक काम करना पड़ेगा।
अरे बाबा, बताओ क्या काम करना है?
मुझे अपग्रेड करना है। आज मुझे दुनिया का सबसे खतरनाक शेर बनना है, तो मुझे फटाफट से अपग्रेड कर दो।
अरे बाबा, क्यों नहीं, मैं तुम्हें अपग्रेड जरूर करूंगा। ओम ब्रीम गॉड क्रीम, शेर के बच्चे तू खाए चाउमीन।
और गाइस अभी आप देख सकते हो मैं अपग्रेड हो चुका हूं एक खतरनाक से शेर में। ये तो सही में बहुत ही ज्यादा खतरनाक है और मैं कितने बड़े बड़े जंप मार पा रहा हूं। सोचो ये शेर इतना खतरनाक है दोस्त, जो सबसे ज्यादा पावरफुल और strong शेर है जिसमें आज हम अपग्रेड होंगे वो कितना खतरनाक होने वाला है। तो बहुत ही ज्यादा मजा आने वाला है। तो फटाफट से वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो और comment में लिख देना गुड लक franklin, ताकि हम जल्दी जल्दी अपग्रेड हो जाए। चलो फटाफट से और भी अपग्रेड होते हैं ताकि हम उस चूहे को हरा पाए।
बच्चे, मुझे पता चला है तुम होना चाहते हो अपग्रेड एक खतरनाक से लॉयन में, तो तुम आए हो बिल्कुल सही जगह पर। यहाँ पर है तीन तीन लकी बॉक्सेस, तुम्हें मिलेंगे दो मौके। अगर तुमने दो मौकों में सही लकी बॉक्स खोल डाला तो तुम अपग्रेड होगे, वरना तुम जिंदगी भर कभी अपग्रेड नहीं हो पाओगे।
अरे काइजर, ये तो बहुत ही खतरनाक है। यहाँ पर तीन तीन खतरनाक लकी बॉक्सेस हैं और किसी एक में ऐसी पावर है जो कि मुझे अपग्रेड कर सकता है, पर वो इन तीनों में से कौन सा है मुझे नहीं पता। और मुझे सिर्फ दो मौके मिलने वाले हैं। तो सबसे पहले कौन सा लकी बॉक्स खोला जाए? यहाँ पर दो बड़े और एक छोटा लकी बॉक्स है, तो मैं सोच रहा हूँ इसको खोलने का। नहीं नहीं नहीं, इसको खोलने का। किसको खोलूं समझ नहीं आ रहा। अगर गाइजर आपको लगता है किसमें पावर है तो फटाफट से comment करके बता दो, फर्स्ट में, सेकंड में या फिर थर्ड में। फटाफट से comment करके बता दो आपको क्या लगता है किसमें पावर्स है। मैं सबसे पहले खोलने जा रहा वाला हूं थर्ड। खुल जा सिम सिम, खुल जा खुल जा।
ये क्या, इसमें से तो ये खतरनाक सा पिजन निकल चुका है। ए अरे तू यहाँ पर क्यों आ गया? मुझे अपग्रेड होना था ना कि पिजन चाहिए।
बच्चे तुम्हारे पास आखिरी मौका बचा है, अपग्रेड होना है तो तुम्हें खोलना ही पड़ेगा।
अरे काइजर इन दोनों में से कौन सा हो सकता है? अक्कड़ बक्कड़ बब्बे बो अस्सी नब्बे पूरे सौ सौ में से धागा चोर के भागा राजा की तो काइजर मुझे लग रहा है ये छोटे वाले में खतरनाक पावर्स। आपको क्या लग रहा है फटाफट से comment करके बता दो। और मैं इस छोटे लकी बॉक्स को भी खोलने वाला हूँ। थ्री टू वन खुल जा सिम सिम। और काइजर आप देख सकते हो मैंने बिल्कुल सही लकी बॉक्स खोल दिया है और मैं यहाँ पर अपग्रेड हो चुका हूँ।
बहुत बढ़िया बच्चे, तुमने सही बॉक्स खोल के अपने आप को एक खतरनाक लॉयन में अपग्रेड कर दिया। अब जाओ और भी ज्यादा खतरनाक बनो।
Okay shark uncle, thank you, bye bye. तो गाइस अभी आप देख सकते हो मैं अपग्रेड हो चुका हूँ एक और खतरनाक से लॉयन में, और ये पहले वाले लॉयन से भी बहुत ही ज्यादा खतरनाक लग रहा है। पर गाइस हम यहाँ पर रुकने नहीं वाले, हमें और भी ज्यादा अपग्रेड होना है ताकि हम उस चूहे को हराएं। आज का हमारा गोल है उस चूहे को कैसे भी करके हराना, तो हमें जितना ज्यादा अपग्रेड हो सकते हैं उतना अपग्रेड होंगे और आखिर में उस चूहे को मार देंगे। तो फटाफट से वीडियो को लाइक कर देना, नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी कर देना और comment में लिखना मत भूलना फ्रैंकलिन गुड लक। तो गाइस अभी हम आ चुके हैं अपने ड्राइंग मैजिक बोर्ड के पास, क्योंकि वो हमारी मदद करने वाला है अपग्रेड होने में खतरनाक से लॉयन में। चलो फटाफट से चलते हैं। एक सेकेंड, ये तो वही चूहा है, अबे क्या कर रहा है?
<laughs> लॉयन के बच्चे, तू कभी अपग्रेड नहीं हो पाएगा। बाय बाय, मैं ये ड्राइंग मैजिक बोर्ड लेकर जा रहा हूँ अपने साथ। <laughs> मैं ही दुनिया का सबसे खतरनाक जानवर हूँ और हमेशा रहूंगा।
अरे ये क्या हो गया? वो चूहे का बच्चा तो मेरा ड्राइंग मैजिक बोर्ड उठा के ले गया। अब मैं अपग्रेड कैसे होऊंगा? मेरा ड्राइंग मैजिक बोर्ड लेके चला गया। रुक जा चूहे, कहाँ गया वो चूहा? आज मैं उसको पकड़ के रहूंगा। मुझे मेरा ड्राइंग मैजिक बोर्ड कैसे भी करके चाहिए होगा अगर मुझे अपग्रेड होना है तो। रुक जा चूहे, मैं आ रहा हूँ, मैं तुझे ढूंढ के रहूंगा। कहाँ गया वो चूहा?
मेरी बात सुनो लॉयन, इधर आओ।
अरे ये कौन है?
लॉयन, मैं इस लॉस सैंटोस के लॉयनों का चाचा हूँ। मैं बहुत टाइम से इस लॉस सैंटोस में लॉयंस की रक्षा कर रहा हूँ, पर जब से वो चूहा आया है उसने सारे लॉयंस को खत्म कर दिया है। मैं चाहता हूँ तुम हमारी मदद करो और मेरी तरफ से तुम्हारे लिए ये ड्राइंग मैजिक बोर्ड। अब तुम आखिरी उम्मीद हो लॉयंस की, जाओ उसे खत्म कर दो।
अरे बहुत बहुत शुक्रिया लॉयन चाचा जी, हमें ये खतरनाक सा ड्राइंग मैजिक बोर्ड देने के लिए। तो गाइस अभी हमें ये ड्राइंग मैजिक बोर्ड मिल गया है और इस पर हम एक खतरनाक सा लॉयन बनाने वाले हैं जो कि बहुत ही ज्यादा पावरफुल होगा।
और उस चूहे के बच्चे को हरा देगा। तो चलो फटाफट से बनाते हैं खतरनाक सा लॉयन। तो गाइस अभी आप देख सकते हो हम लोग आ चुके हैं इस खतरनाक से ड्राइंग मैजिक बोर्ड पर और इस पर हम एक खतरनाक सा लॉयन बनाने वाले हैं। ये लॉयन सही में बहुत ही ज्यादा strong और बहुत ही खतरनाक होने वाला है और ये पहला ऐसा अपग्रेड होने वाला है जो कि सही में लॉयन जैसा दिखता है। बाकी सारे के तो यार दो पैर थे चलने वाले, पर इसके सेम टू सेम लॉयन जैसे होने वाले। तो फटाफट से इसको बनाते हैं और ये सही में बहुत ही ज्यादा खतरनाक होने वाला है। तो फटाफट से इसको बनाते हैं, बहुत ही ज्यादा मजा आने वाला है। तो सबसे पहले हम इसका फेस यहाँ पर बनाने वाले हैं। इसकी जो इतनी बड़ी बड़ी दाढ़ी होती, दाढ़ी बोलते हैं, पता नहीं बाल सर के होते हैं, मुझे समझ नहीं आता, पर जो होती है वही करते हैं। तो फटाफट से इसका फेस यहाँ पर सबसे पहले बनाएंगे, उसके बाद बाकी की सारी की सारी चीजें यहाँ पर इसको ऐसे लेकर जाएंगे। इसका फेस होने वाला है बहुत ही ज्यादा खतरनाक, क्योंकि आपको पता है शेरों का फेस कितना ज्यादा खतरनाक लगता है। तो इसको यहाँ पर लेकर जाते हैं और यहाँ पर बनाएंगे इसका बढ़िया सा मुंह, जिसके होंगे इसके खतरनाक खतरनाक दांत। सबसे पहले इसका मुंह बना देंगे और यहाँ पर इसकी बनेगी नाक, और यहाँ पर नाक बन गई, मुंह भी बन गया। नाक में होंगे दो दो खड्डे जहां से सांस लेते हैं, तो सबके होते हैं, तो इसको भी दे देंगे। और यहाँ पर इसका बाकी का फेस हम बनाने वाले हैं, ये बन गया। ये फेस बहुत ही खतरनाक लग रहा है। और लॉयन के यहाँ पे मूछें भी होती है, तो फटाफट से उसको तीन मूछें दे देते हैं, दोनों साइड तीन तीन मूछें उसकी डलने वाली। तीन मूछें तो क्या बाल ही है तीन बस। और यहाँ पर हम उसकी आंखें बनाने वाले हैं। लॉयन की आंखें सही में बहुत ही ज्यादा पावरफुल होती है, मतलब यार बहुत ही तेज होती है, तो हमको इनको बहुत ही अच्छा बनाना पड़ेगा। तो ये बनी पहली, ये बनी दूसरी, और इसके अंदर दो दो होंगे ब्राउन ब्राउन अंडे, क्योंकि यार ज्यादातर लॉयंस की मैंने देखा है ना तो आंखें ब्राउन ही होती है। ये हमने बना दिया और इसके ऊपर इसकी आईब्रोज भी बना देते हैं। इसकी बन गई आईब्रोज और यहाँ पर भी डन। तो यहाँ पर हमारे लॉयन की सब, तो यहाँ पर हमारे लॉयन का फेस बन चुका है। अब इसकी बाकी के, अब इसकी बाकी का फेस कंप्लीट कर देते हैं, जैसे कि इसके बाल जो इसके पूरे शरीर बाल होंगे ना, तो उसको भी थोड़ा अच्छी तरह कर दिया जाए ताकि ये बहुत ही ज्यादा बढ़िया लगे। ऐसे बाल वाल फैला देंगे इसके पूरे के पूरे शरीर में, हमारा लॉयन बहुत ही खतरनाक लगने वाला है। और अब इसका फेस तो हो गया कंप्लीट, अब इसकी बाकी की बॉडी बना देंगे, बाकी की बॉडी भी बहुत ही जरूरी है। तो सबसे पहले एक पैर बनाएंगे लेफ्ट साइड का, यहां पर बनेगा इसका खतरनाक सा पैर, यहां पर बन गया। और ये इसका पहला पैर बन चुका है जिसमें होंगे यहां पर बड़े बड़े नाखून, यहां पर बन गए, पहला पैर बन गया। अब लेके चलते हैं इसकी बाकी की बॉडी बनाई जाए। ये बनेगी इसकी बाकी की बॉडी, यहां पर जाएगा इसका आखिरी पैर जो यहां पर होता है, और इसको भी लेकर जाएंगे ऊपर, और यहां पर होगा इसका तीसरा पैर, और यहां से बनेगा इसका चौथा पैर। और गाइस आप देख सकते हो ये लॉयन हमें बहुत ही ज्यादा खतरनाक लगने लग चुका है। चार चार पैर इसके यहाँ पर बन चुके हैं, तो फटाफट से इनको कंप्लीट कर देते हैं। इनके अंदर हम दे देते हैं नाखून, और ये भी कंप्लीट हो गया।
और हो गया और डन। तो गाइस यार चारों के चारों पैर बन चुके हैं, थोड़ा ऊंधा सीधा बन रहा है पर कोई बात नहीं, इसको लास्ट में हम बहुत ही अच्छा करने वाले हैं। और यहाँ पर इसकी बड़ी सी पूंछ, पूंछ बहुत ही ज्यादा जरूरी है लॉयन में, तो पूंछ भी यहाँ पर बना देंगे। अब ये लॉयन कम बिल्ली ज्यादा लग रहा है, पर हम लास्ट में इसकी सारी की सारी पावर्स बढ़ा देंगे ना, तब ये बहुत ही बढ़िया लगेगा। इसकी पूंछ भी यहाँ पर बन चुकी है। तो अब बारी आ चुकी है इसके अंदर कलर करने की, और एक आईब्रो क्यों रहेगा यहाँ पे, इसके आईब्रो भी दे देते हैं। और यार इसको कान भी देना जरूरी है, तो कान भी देते हैं। लॉयंस के कान भी बहुत ही ज्यादा तेज होते हैं, तो कान भी दे दिए। अब हम इसके अंदर कलर करेंगे, नहीं गोल्डन ज्यादा अच्छा नहीं लगेगा, ब्राउन अच्छा लगेगा, नहीं ब्राउन नहीं ऑरेंज। यस हम इसमें करने वाले हैं ऑरेंज कलर, तो हर जगह फटाफट से ऑरेंज कर देंगे जहां पर हो सकता है। और उसके बाद गोल्डन लेके इसके पैरों में कर देंगे, और यहाँ पर एक स्किन कलर इधर करेंगे, और इसकी बाकी नाखून में होगा लाल लाल कलर, लाल कलर बढ़िया लगेगा, तो इसके सारे नाखून में कर देते हैं one two three one two three. और इसके फेस में भी बीच में होगा ऑरेंज कलर, इसकी नाक में हम करने वाले हैं ब्राउन कलर, तो डार्क ब्राउन भी यहाँ पर कर देते हैं। उसके बाद हम लाइट स्किन कलर लेके इधर कर देंगे, और इसके मुंह के अंदर होने वाला है काला कलर, और बाकी इसके सारे के सारे बालों में होगा ब्राउन कलर, तो फटाफट से कर देते हैं इसके कान में भी ब्राउन। तो गाइस हमारा लॉयन तो सही में बहुत ही खतरनाक लग रहा है। अब इसकी पूंछ को भी कंप्लीट कर देते हैं, और ये लॉयन कितना बढ़िया लग रहा है। और इसकी आंखों में हमें करना है ब्राउन कलर, क्योंकि सारे लॉयंस की में सब जगह ब्राउन होता है। आंखों में हो गया ब्राउन और थोड़ा सा येलो भी डाल देंगे। तो गाइस आप देख सकते हो हमारा लॉयन यहाँ पर कंप्लीट हो चुका है, बहुत ही ज्यादा खतरनाक लग रहा है। तो फटाफट से इसको रियल लाइफ में लाते हैं और इसकी हम पावर बढ़ाने वाले हैं, पावर इनटू 100 नहीं 1000। और ये पेंटिंग बनाई है दुनिया के सबसे खतरनाक पेंटर ने, फटाफट से इसको रियल लाइफ में लाते हैं। और गाइस आप देख सकते हो हमारी ड्राइंग यहाँ पर कंप्लीट हो चुकी है।
मेरे बच्चे तुम बहुत ही अच्छी तरह काम कर रहे हो, ऐसे अगर चलता रहा तो तुम उस चूहे को हरा दोगे। जाओ, मेरा आशीर्वाद तुम्हारे साथ है।
अरे uncle thank you thank you. चलो गाइस अभी हम अपग्रेड हो चुके हैं खतरनाक से लॉयन में। अब लग रहा हूं ना मैं लॉयन, पहले मैं दो चार पहले वाला था, पर अब असली लॉयन में लग रहा हूं। तो चलो फटाफट से चलते हैं, आखिरी बार अपग्रेड होते हैं, क्योंकि क्योंकि मैं सबसे खतरनाक लॉयन तो बन गया, पर जैसे वो अपग्रेडेड चूहा है वैसे हमें अपग्रेडेड लॉयन बनना पड़ेगा। उसके लिए एक और बार अपग्रेड होना पड़ेगा। तो फटाफट से आखिरी बार comment में लिख दो good luck Franklin lion Varun, जल्दी जल्दी comment कर देना, और वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि हम आखिरी बार अपग्रेड होने वाले हैं और उसके बाद हम उस चूहे को हराएंगे।
मैंने सुना है शेर के बच्चे तुम होना चाहते हो अपग्रेड, तो तुम आए हो बिल्कुल सही जगह पर। यहाँ पर मैं तुझे अपग्रेड करूंगा।
एक सेकंड, पहली बात तो मैं शेर का बच्चा नहीं, मैं अब खुद शेर बन चुका हूं। और ये कुत्ता क्या मुझे अपग्रेड करेगा?
मुझे कुत्ता बोला, जाओ मैं तुम्हें अपग्रेड नहीं करता, मैं तुम्हें दुनिया का सबसे खतरनाक लॉयन बनाने वाला था, पर लगता है अब नहीं बनाना पड़ेगा।
अरे नहीं नहीं, मैं तो मजाक कर रहा था, मैं तो कितना छोटा सा शेर हूं, मुझे मुझे अपग्रेड कर दो, मुझे अपग्रेड कर दो।
अच्छा ठीक है, रो मत, अपग्रेड कर देता हूं। तो तुम्हारी गाड़ियां यहाँ पर पड़ी है, कोई सी भी गाड़ी में बैठो और जाओ इस खतरनाक से चैलेंज को शुरू करो। ये चैलेंज बहुत ही ज्यादा खतरनाक होने वाला है, क्योंकि इसका जो प्राइस और रिवॉर्ड है वो भी बहुत ही खतरनाक है। यहाँ से अपनी गाड़ी को भगाते हुए जाना है, टेढ़े रोड पर सारे ऑब्स्टिकल को क्रॉस करते करते जाना है। इस बड़ी सी मेज में से अपने रास्ते ढूंढ ढूंढ कर निकल कर इस रोड पर जाके सारे ऑब्स्टिकल क्रॉस करते करते जाना है। इस टायर के ऊपर निकलना है, फिर सारे ऑब्स्टिकल क्रॉस कर करते करते आखिर में आना है इस फिनिशिंग लाइन पर। अगर तुम फिनिशिंग लाइन पर पहुंच गए तो मैं तुम्हें अपग्रेड करूंगा।
तो काइजर अभी मुझे कैसे भी करके अपग्रेड होना ही पड़ेगा। सबसे पहले अपने लिए गाड़ी चूज कर लेते हैं, कौन सी गाड़ी ले जाए, ये पुलिस वाली ले लेते हैं, ये पुलिस वाली मुझे बहुत ही मस्त लग रही है। तो काइजर गाड़ी के अंदर हम तो बैठ चुके हैं, तो फटाफट जाके वीडियो को लाइक कर दो और चैनल को सब्सक्राइब कर दो, क्योंकि काइजर हमें कैसे भी करके जीतना है। और काइजर comment में लिख देना गुड लक Varun, क्योंकि आपके गुड लक से ही हम ये comment हम ये चैलेंज जीत पाएंगे। तो फटाफट से लेकर चलते हैं और चैलेंज हो चुका है यहाँ पर शुरू। मुझे कैसे भी करके दुनिया का सबसे खतरनाक शेर बनना है ताकि मैं उस चूहे को हरा सकूं। सोचो वो चूहा एक शेर से भी खतरनाक है, तो हमें उसको कैसे भी करके बताने पड़ेगा कि शेर सबसे खतरनाक होता है और मैं जंगल का राजा हूं, तो उस चूहे को हम बिल्कुल भी नहीं छोड़ने वाले। फटाफट से चलते हैं, ये बार बार गायब होकर इधर आ रहा है और यहाँ पर ये स्नो वाले रोड पर हमें जाना है। मेरी गाड़ी स्लिप हो रही है पर आराम से हम यहाँ पर आ चुके हैं। तो इस चैलेंज का पहला ऑब्स्टिकल हमने क्रॉस करके जा रहे हैं इस टेढ़े मेढ़े रोड पर। ये रोड पूरा का पूरा टेढ़ा है और यहाँ से गाड़ी कभी भी नीचे गिर सकती है, तो आराम से हमें इस गाड़ी को चलाना पड़ेगा। तो गाइस सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी तक फटाफट सब्सक्राइब कर देना, लाइक और सब्सक्राइब के बहुत ही ज्यादा गुड लक मिलता है, आपको भी गुड लक मिलेगा और मुझे भी इस चैलेंज को कंप्लीट करने में। तो फटाफट से चलते हैं, इन सारे डब्बों को हटा देते हैं, फैन से हम यहाँ पर बच चुके हैं और ये बढ़िया सा जंप करेंगे और हम आ चुके हैं इस मेज के पास। ये मेज सही में बहुत ही ज्यादा खतरनाक है, इधर क्या होने वाला है मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा, पर मुझे कैसे भी करके इसको क्रॉस करना है। रुक जाओ रुक जाओ, क्या किया जाए, ये यहां से थ्री टू वन हम निकल जाएंगे। और ये मैं कहां आ गया, रुके यहां से चलते हैं ऊपर, यहां से यहाँ पे इस तरफ एरो है जाने का और अभी हम इधर आ चुके हैं। अब इधर जाना है, अब कहां जाएं, मुझे लगता है यहां से हमें जाना चाहिए और यहां पे जाएंगे। अरे यार ये मेज तो सही में बहुत ही ज्यादा कंफ्यूजिंग है, अगर मैंने गलती से भी कोई गलत रोड पकड़ा तो सीधा मैं डिस्क्वालीफाई हो जाऊंगा। एक सेकंड, ये निकलो।
तो गाइस अभी मेरी गाड़ी यहाँ पर आ चुकी है और ये हमें रोड मिल चुका है। लगता है ये मुझे यहाँ से बाहर निकलने वाला है। जी हाँ, हम इस मेज से बाहर निकल गए। ओके, ये थोड़ा हार्ड था पर फिर हम कैसे भी करके निकल चुके हैं। सोचो ये ये इतना था, ये इतना हार्ड था तो आगे क्या होने वाला है। और ये बढ़िया सा जंप हमने ले लिया, हमारी गाड़ी वापस से आउट ऑफ कंट्रोल के वापस सीधी हो चुकी है। और अब किधर जाया जाए, ये वाला रोड बिल्कुल प्लेन है पर ऐसा हो सकता है कि कोई हमारे लिए जाल हो और ये रोड पूरा ऑब्स्टेकल से भरा हुआ है, तो इसलिए हम इस पर ही जाने वाले हैं। अगर उधर कुछ भी जाल हुआ तो हम सीधा नीचे गिरेंगे पानी में और हो जाएंगे डिस्क्वालीफाई। वो मैं होना नहीं चाहता, इसलिए हम इधर से होकर आ चुके हैं। और अभी एक बढ़िया सा बड़ा सा जंप लेना है मुझे लगता है। फटाफट से भगाते हैं अपनी गाड़ी को और गाइस सारे के सारे के टायर में बीच में से हम निकलेंगे। और ये क्या, टायर के बीच में से निकलने की बात हुई थी, मतलब टायरों के अंदर ही गिर गया। रुक जाओ, अपनी गाड़ी को सीधा करना पड़ेगा और सामने हमें जाना है। तो अपनी गाड़ी को लेते हैं पीछे, तो अपनी गाड़ी को फटाफट से कुदा लेते हैं और अपनी गाड़ी यहाँ पर कूद चुकी है और ये बढ़िया सी लैंडिंग भी हमने कर ली। तो गाइस सर लैंडिंग हमने यहाँ पर कर ली है। फटाफट से ये सारे ऑब्स्टेकल को पार करते हैं क्योंकि सामने मुझे फिनिशिंग लाइन दिखने लग चुकी है। यहां से जाएंगे, फिर यहां से जाएंगे, सामने मुझे फिनिशिंग लाइन दिख रही है और बीच में ये फुटबॉल भी दिख रही है और ये फुटबॉल मेरे ऊपर ही नहीं चढ़ जाए। आराम से आराम से मेरे ऊपर मत चढ़ना। ओके, अभी फुटबॉल साइड में जा चुकी है और वो लकड़ी आ रही है सामने से। आ, बच गया, ये लकड़ी तो मुझे मार देती। और गाइस सामने फिनिशिंग लाइन आ चुकी है और ये लकड़ी, और ये क्या, हमने फिनिशिंग लाइन क्रॉस कर ली और ये खतरनाक सा चैलेंज जीत लिया है।
बहुत बढ़िया मेरे पिल्ले, आखिरकार तुमने ये चैलेंज जीत लिया।
मेरे पिल्ले, इसकी तो मैं ऐसे की तैसी करूंगा, एक बार मुझे अपग्रेड कर दे।
क्या तुम अपग्रेड होना चाहते हो?
हाँ, मैं अपग्रेड होना चाहता हूँ, तभी तो ये चैलेंज कंप्लीट किया है।
तो फटाफट से मेरे साथ बोलो, भाऊ भाऊ मैं हूँ कुत्ता।
भाऊ भाऊ। मैं हूँ कुत्ता।
कुत्ते होते हैं सबसे खतरनाक।
अरे ये क्या बुलवा रहा है?
जल्दी बोलो।
कुत्ते होते हैं सबसे खतरनाक।
हा हा हा, इस लॉयन ने बोल दिया कुत्ते सबसे खतरनाक होते हैं।
अरे तुमने तो बोला था ये मंत्र है।
ये कोई मंत्र नहीं था, मैं तो ऐसे ही बोल रहा था।
तेरी तो।
रुक जाओ, मैं तुम्हें अपग्रेड करता हूँ। थ्री टू वन।
तो गाइस यार आप अभी देख सकते हो फाइनली मैं अपग्रेड हो चुका हूँ खतरनाक से लॉयन में। इसका फेस तो देखो, इसकी बॉडी देखो, इसके विंग्स तो देखो, ये सही में बहुत ही ज्यादा खतरनाक है।
मैंने बोला था ना अपग्रेड करूंगा।
तेरी अपग्रेड के बच्चे इधर आ। मुझसे ये बुलवा रहा था कि कुत्ते ज्यादा खतरनाक होते हैं। शेर लॉयन हमेशा खतरनाक थे और हमेशा खतरनाक रहेंगे। तो निकल पानी में। तो गाइस सर इस कुत्ते को तो हमने मार दिया, अब बारी उस चूहे की बारह बजाने की। उसने हमें बहुत ही परेशान किया था, हमें कमजोर बोला था, पर गाइस सर अभी हम जाएंगे और उस चूहे के बच्चे को बिल्कुल नहीं छोड़ेंगे। हम तो सही में बहुत ही ज्यादा खतरनाक हो चुके हैं, मेरी पावर्स बहुत ही खतरनाक हो चुकी है। रुक जा कार वाले आजा, देखो मैं घुमा के लाता हूं। मैं इस कार वालों को भी अपने साथ में घुमा सकता हूं, मेरे इतना ज्यादा मैं strong हो चुका हूं। चल निकल यहां से, आ रहा हूं मैं चूहे, चूहे मॉन्स्टर, आखिरकार मैं आ गया तुझे खत्म करने।
हा, तुमने बहुत कोशिश करी, मैं तुम्हारा मैजिक बोर्ड लेके गया, फिर भी तुम अपग्रेड हुए, मुझे अच्छा लगा, पर अब तुम्हें बिल्कुल अच्छा नहीं लगेगा जब मैं तुम्हें खत्म कर दूंगा।
वो तो अभी पता चल ही जाएगा कौन कैसे खत्म करेगा।
मैं तुम्हें खत्म करूंगा बच्चे।
बच्चा किसको बोला? अबे साले अजीब से दिखने वाले, अबे साले कुएं में रहने वाले अजीब, अबे साले कुएं में रहने वाले अजीब से चूहे, निकल यहाँ से।
मैं तुझे नहीं छोड़ूंगा, तूने मुझे गंदी नाली का चूहा बोला।
वो तो अभी तक बोला नहीं था, पर तू है गंदी नाली के चूहे, मैं तुझे नहीं छोड़ने वाला। आज इसको हम खत्म करके रहेंगे, इसने बहुत परेशान कर लिया।
मैं तुझे नहीं छोड़ूंगा, निकल यहाँ से लिटिल सिंघम की कॉपी।
अरे हाँ, मैं इतनी देर से सोच ही रहा था मैं किसके जैसा दिख रहा हूँ, अब मुझे याद है लिटिल सिंघम जैसा। पर लिटिल सिंघम भी बहुत ही ज्यादा strong है और मैं भी बहुत ही ज्यादा strong हूँ।
इधर आ strong के बच्चे, अभी तेरी हड्डी निकालता हूँ, ये ले। हा, हा, हा।
अरे गाइस ये सही में बहुत ही strong है, पर आप टेंशन मत लो, हम इसको कैसे भी करके खत्म करके रहेंगे।
मैं तुझे नहीं छोड़ूंगा बच्चे, रुक जा।
एक तो बार बार बच्चा किसको बोल रहा है, ये मेरे से भी ज्यादा छोटा है हाइट में और मुझे ही बच्चा बोले जा रहा है। इधर आ, इसको दिखा देंगे किसमें है कितना दम। तो काइजर अभी हम इसको खत्म करने वाले हैं, तो फटाफट से वीडियो को लाइक कर दो, सब्सक्राइब कर दो और comment में लिख दो रेड तुम हार गए, क्योंकि रेड बहुत कमजोर है। तो फटाफट से comment कर देना, इसको हम खत्म करने वाले हैं।
ऐसे कैसे, मैं सारे लॉयंस पे राज करता था और करता रहूंगा।
अरे दस साल अरे दस साल पुरानी बात मत बता, आज की बात बता, आज के बाद तू कभी राज नहीं कर पाएगा। क्या चल रहा है, ये ट्रक कहां से आ रही है? रुक जाओ, इसके ऊपर ही गाड़ी उठा के फेंकेंगे।
हा, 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 मैं तुझे खत्म कर दूंगा।
अरे तेरी निकल यहाँ से। तो गाइस इस रेड को खत्म करने की बारी आ चुकी है। अगर आपने लाइक नहीं किया तो लाइक कर देना, क्योंकि ये होने वाला है खत्म।
मैं मान गया, मैं मान गया, तुम ज्यादा पावरफुल हो। हम दोनों 50-50% राज करते हैं लॉस सैंटोस पे।
अच्छा तू मेरे से कमजोर है, 50% राज करेगा।
अच्छा ठीक है, 10% मेरा और 90% तेरा।
नहीं।
अच्छा ठीक है, तुम मुझे जिंदा रहने दो और फिर सारा तुम्हारा।
नहीं, मुझे लॉस सैंटोस पर राज नहीं करना, नहीं मैं तुझे जिंदा रहने देने वाला हूं। मैं तुझे आज तो खत्म करके रहूंगा, वो भी सीधा पानी में। ये ले। तो गाइस इसी के साथ रेड की कहानी यहाँ पर खत्म हो चुकी है, पर हमारा टाइम हो चुका है चीता गर्ल के पास जाने का, ताकि वो डिसाइड कर सके कौन उससे शादी करेगा।
मैंने यहाँ पर तीनों के तीनों जनों की स्टोरी देख ली है, मुझे समझ नहीं आ रहा मेरी बेटी के लिए कौन सही रहेगा, वो खतरनाक सा चीता या फिर franklin चीता या फिर वो लॉयन। तो ये फैसला मैं आपके हाथ छोड़ रहा हूं। जो भी ये वीडियो देख रहा है आप फटाफट से comment करके बताओ मेरी बेटी को किससे शादी करनी चाहिए। जिसका ज्यादा नाम comment होगा उससे शादी कराएंगे हमारी बेटी की। तो आज की वीडियो सिर्फ इतना ही। अगर आपको आज वीडियो तो लाइक कर देना, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर देना, और अगर आपको और भी MEGA EPISODE देखने हैं तो comment करके बता देना। और हम मिलेंगे आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।